तो इस वीडियो में आप क्रिएट करने वाले हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग javascript का प्रोजेक्ट। बहुत सारे टॉपिक्स आप javascript का ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं और यहाँ पर इस वीडियो के अंदर उन्हीं सारे टॉपिक्स को मर्ज करके एक बड़ा प्यारा सा प्रोजेक्ट हम क्रिएट करने वाले हैं। आप सभी कोडिंग करते हैं, आप सभी सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना चाहते हैं, आप सभी कुछ लोग आप में से सॉफ्टवेयर इंजीनियर ऑलरेडी होंगे, कहीं पर काम कर रहे होंगे और स्विच करना चाहते होंगे और ग्रो करना चाहते होंगे अपने करियर के अंदर। तो आप सभी ने कभी ना कभी लाइफ के अंदर डीएसए जरूर करी होगी, कभी ना कभी आपका लीट कोड जैसी वेबसाइट से पाला जरूर पड़ा होगा। तो लीट कोड के अंदर हम जो ये चीज़ देख पाते हैं कितने टोटल क्वेश्चन हैं, क्या एक्सेप्टेंस रेट रही है, कितने क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, ईजी कितने सॉल्व किए हैं, मीडियम कितने सॉल्व किए हैं, हार्ड कितने सॉल्व किए हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना यार यही एक प्रोजेक्ट में कन्वर्ट कर दिया जाए। एक ऐसा प्रोजेक्ट बनाते हैं जहाँ पे कोई भी व्यक्ति आके अपना यूज़र नेम इंसर्ट कर सकता है और जैसे वो यूज़र नेम इंसर्ट करेगा उसका सारा का सारा स्टार्ट्स हमारे पास अवेलेबल हो जाएगा कि इसने ईजी के कितने क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, मीडियम के कितने क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, हार्ड के कितने क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, इसकी एक्सेप्टेंस रेट कितनी रही है, कंट्रीब्यूशन पॉइंट कितने रहे हैं, इसकी रैंकिंग क्या चल रही है, सारी की सारी चीज़ें एक प्रोजेक्ट के माध्यम से हम करते हैं। फटाफट से javascript का यूज़ करेंगे और अगेन एपीआई कॉल्स भी होंगी, किस प्रकार डेटा ट्रैवल कर रहा है, बहुत कुछ सीखने को भी आपको मिलने वाला है। तो मैंने सोचा कि ये क्रिएट करते हैं, लक्ष्य की मैंने प्रोफाइल खोली, मैंने कहा चलो ठीक है देख, देखते हैं यहाँ पर तो चीज़ें बन रही है, पर खुद से क्रिएट करने की कोशिश करते हैं। पर ये डेटा फेच करने के लिए मेरे पास कोई ना कोई एपीआई होनी चाहिए जहाँ पे मैं अपनी गेट रिक्वेस्ट, पोस्ट रिक्वेस्ट, कोई भी टाइप की रिक्वेस्ट मारूँ और डेटा को लेकर आऊँ। तो थोड़ी बहुत रिसर्च की और मुझे यहाँ पर एक लीट कोड पर सेम क्वेश्चन मिला कि क्या कोई पब्लिक एपीआई एंड पॉइंट अवेलेबल है लीट कोड के लिए। तो यहाँ पर दो बहुत ही प्यारे प्यारे आंसर्स थे। एक तो था कि आप लीट कोड का ही ग्राफ क्यूएल वाला यूआरएल यूज़ कर लो, ठीक है। यहाँ पर आपकी पूरी एक ग्राफ की क्वेरी बनेगी और आप वो इंसर्ट करेंगे बॉडी के अंदर, उसके द्वारा आप डेटा को लेकर आएंगे। एक तरीका तो ये हो गया। एंड दूसरा तरीका क्या था, एक और यहाँ पे किसी ने मुझे गिटहब की कोई रेपो दिखी, मेरे को तो नहीं भेजी, किसी ने यहाँ पे क्वेश्चन पूछा उसको मिली, बट ठीक है, मेरे को लगा यार ये भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये दोनों ही तरीकों से अपने आंसर को लेके आ सकते हैं, दोनों ही तरीकों से अपने प्रोजेक्ट को हम क्रिएट कर सकते हैं। बट मैंने सोचा जो आसान तरीका है पहले आपको वो समझा दिया जाए। तो अगर हम इस वाले तरीके से पहले सॉल्व करने का ट्राई करते हैं, अगर ये चल गया तो ठीक है, नहीं चला तो फिर हम पहले वाला तरीका जो है जहाँ पे हम लीट कोड की ग्राफ क्यूएल यूज़ करने वाले हैं उसके द्वारा कर लेंगे, पर एट द एंड कर लेंगे, उसकी चिंता नहीं करनी है हमें, ठीक है, बिल्कुल भी। चलो तो जो एपीआई एंड पॉइंट है जो मुझे यूज़ करना है, जिसके ऊपर मैं अपनी गेट रिक्वेस्ट मारने वाला हूँ, ये वाला एपीआई एंड पॉइंट होने वाला है। यहाँ पर ये वाला आपका बेस यूआरएल सेम रहेगा, यहाँ पर आपका यूज़र नेम ऐड हो जाएगा। लक्ष्य के केस में स्पेसिफिकली बात करें तो यूज़र नेम क्या है, लक्ष्य के ट्वेल्व, ठीक है, ठीक है। तो ये डेटा मेरे पास आ जाना चाहिए। तो मैंने कहा चलो एक बार एक रफ यूआई क्रिएट करके देखते हैं किस प्रकार की चीज़ें हम बनाना चाहते हैं, हमारा यूआई कैसा दिखने वाला है, उसके बाद ही आगे बात करेंगे, ठीक है। तो बहुत मज़ा आएगा इस छोटे से प्यारे से प्रोजेक्ट के अंदर। मैं चाहूँगा कि मैं ज़्यादा टाइम व्यर्थ ना करूँ, इसको ज़्यादा सुंदर बनाने की कोशिश में, क्योंकि हरा रंग भर दें कि लाल रंग भर दें, उसमें टाइम ख़राब बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो मैंने बोला इस प्रकार का यूआई होगा।
कि ये मेरी पूरा का पूरा व्यू पोर्ट है और पूरे के पूरे व्यू पोर्ट के अंदर लेट से कि ये मेरा पूरा का पूरा कंटेनर है जिसके अंदर अपना पूरा मैं डेटा रखना चाहता हूँ। तो लेट से इस प्रोजेक्ट का नाम मैंने क्या रख दिया, मैंने बोल दिया इसका नाम लीट कोड का आप मैट्रिक्स लेकर आ रहे हैं तो इसका नाम मैंने लीट मैट्रिक रख दिया, ठीक है, बहुत बढ़िया। यहाँ मैंने एक लेबल डाल दिया, एक पैराग्राफ डाल दिया या हेडिंग डाल दी जो आप कह, कहना चाहें। एंटर यूज़र नेम, तो एक व्यक्ति अपना यूज़र नेम एंटर करेगा। यहाँ मैंने यूज़र नेम एंटर करवाने के लिए एक टेक्स्ट फील्ड का, इनपुट फील्ड का यूज़ कर लिया और यहाँ पर मैंने एक बटन रख लिया जो कि क्या करता है कि जो भी आपने यूज़र नेम डाला होगा उसको सर्च करता है, ठीक है। ये बात समझ में आती है, एक हेडिंग नज़र आती है, पैराग्राफ नज़र आता है, इनपुट फील्ड नज़र आती है, सर्च का बटन नज़र आता है, ठीक है। यहाँ पे एक प्लेस होल्डर मैंने ऐड कर दिया है कि भाई enter your user name here करके। अब उसके बाद मैंने थोड़ा सा और क्रिएटिव होने की कोशिश की, मैंने बोला जो ईजी वाले क्वेश्चंस कितने सॉल्व हुए हैं, टोटल कितने हैं यहाँ पर दिखा दो, मीडियम वाले क्वेश्चन कितने सॉल्व किए हैं, टोटल कितने हैं यहाँ पर दिखा दो, और हार्ड वाले क्वेश्चन कितने सॉल्व किए हैं, टोटल कितने हैं यहाँ पर दिखा दो सर्कुलर फॉर्मेट के अंदर। ऐसा जैसे पाई चार्ट होता है ना, तो पाई चार्ट फॉर्मेट में दिखाना चाहते हैं हम कि ये ओवरऑल क्वेश्चंस हैं और ओवरऑल क्वेश्चन में से आपने कितने किए हैं, आपने सिर्फ इतने किए हुए हैं, तो लेट से thirty three by one eighty one ऐसा करके आपका यू आई यहाँ पर आने वाला है, ठीक है। इसके बाद मैंने कहा दिखा दो रैंकिंग कितनी है, दिखा दो कंट्रीब्यूशन पॉइंट्स कितने हैं, दिखा दो एक्सेप्टेंस रेट क्या चल रही है, ऐसे वगैरह वगैरह जो भी और डेटा आपको यहाँ पर मिल रहा है जो आप दिखाना चाहें वो दिखा दो। तो इस प्रकार से कुछ कार्ड्स मैंने यहाँ पर पॉपुलेट करवा दिए। तो ये हमारा छोटा सा प्यारा सा यूआई है, ज़्यादा कुछ हमने इसमें फैंसी नहीं किया, फैंसी करना चाहेंगे भी नहीं। तो हमने जितनी भी लर्निंग अब तक H T M L, C S S, JavaScript के लिए है उसको यहाँ पे अप्लाई करेंगे हम, ठीक है। अगेन मैं H T M L, C S S में ज़्यादा फोकस यहाँ पे करूँगा नहीं, आपकी ऑलरेडी हम H T M L, C S S के टाइम पे प्रोजेक्ट बना चुके हैं। तो यहाँ पर मेजर फोकस रहेगा आपका javascript के ऊपर कि जो भी चीज़ें हमने अब तक सीखी, चाहे वो एरर हैंडलिंग हो, चाहे वो फेच एपीआई हो, चाहे प्रॉमिस हैंडल करना हो, चाहे एसिंक अवेट का यूज़ करना हो, उन सभी चीज़ों को यहाँ पर बहुत ही प्यारे तरीके से हम यूटिलाइज कर पाएँ, सॉल्व कर पाएँ, अप्लाई कर पाएँ, इंप्लीमेंट कर पाएँ। क्या बात समझ में आती है? तो फटाफट से विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम इनको कोड कर लेते हैं, ठीक है। एक H T M L basic structure provide करके देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको डिवाइड कर लिया इस प्रकार से कि यार ये पूरा का जो पूरा पार्ट है ये यूज़र स्पेसिफिक है, तो ये इसको एक कंटेनर में बना दूंगा, उसका नाम यूज़र दे दूंगा। यहाँ पे ये पूरा का पूरा पार्ट जो है ये आपका स्टैट्स स्पेसिफिक है, तो इस पूरे को मैं एक स्टैट्स नाम के कंटेनर के अंदर इंसर्ट कर लूँगा। ये मुझे एक हेडिंग नज़र आती है, मैंने इसका नाम हेडिंग रख दिया। ये मेरे को एक कंटेनर नज़र आता है, मैंने एक कंटेनर क्रिएट कर दिया, बहुत बढ़िया। ये मेरे को एक पैराग्राफ नज़र आ रहा है, ये मेरे को एक इनपुट फील्ड नज़र आ रही है, ये मेरे को एक बटन नज़र आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर अगेन ये तीनों सर्कल जो हैं ये डिव ही हैं, अगेन ये तीनों डिव ही हैं, पर इसकी CSS में थोड़ा खास ध्यान रखना पड़ेगा ताकि मैं इसको सर्कल क्रिएट कर पाऊँ, ठीक है। अगेन ये भी, ये छः के छः जो आप देख पा रहे हैं ये भी नॉर्मल रेक्टेंगुलर बॉक्सेस डिव ही हैं, इनके द्वारा आप इन्हें क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, ठीक है, फटाफट चलते हैं हमारे कोड विंडो की तरफ और इसे कोड करना शुरू करते हैं। मैंने बोला अभी लास्ट टाइम हमने काउंट डाउन टाइमर क्रिएट किया था, बड़ा मज़ा आया था उसे क्रिएट करने में, आई थिंक आपको भी मज़ा आया होगा। अगर आपने नहीं पढ़ा अब तक तो कृपया करके एक बार लास्ट लेक्चर पर जाओ और अपना टाइमर वाले प्रोजेक्ट को फटाफट से कंप्लीट कर लें, ठीक है। तो मैंने बोला लीट मैट्रिक, तो ये लीट मैट्रिक नाम का मैंने एक प्रोजेक्ट क्रिएट कर लिया है और यहाँ पर एक फाइल अपन क्रिएट करते हैं फटाफट। मैंने बोला कि इसको थोड़ा ऊपर करते हैं।
थोड़ा सा व्यू में अटक रहा है, ऐसे अब ठीक लग रहा है थोड़ा सा। हमने बोला index dot H T M L एक फाइल हमने क्रिएट कर ली, कुछ बॉल अपडेट ऐड करना था कर दिया, इसका टाइटल को हमने चेंज कर दिया लीट मैट्रिक के नाम से कि ये हमारी एप्लीकेशन का टाइटल होने वाला है। मैंने बोला इसके अंदर चीज़ें ऐड करेंगे, अभी पहले फाइल्स क्रिएट कर लेते हैं। तो मैंने एक और फाइल क्रिएट कर ली, मैंने इसका नाम दे दिया style dot C S S. मैंने एक और फाइल क्रिएट कर ली, इसका नाम मैंने दे दिया स्क्रिप्ट डॉट जे एस। बहुत बढ़िया। इन सभी फाइल को लिंक करना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो मैंने यहाँ पर फटाफट से इसको लिंक कर दिया है और मैंने बोल दिया इसका नाम है style dot C S S और अपनी javascript की फाइल को भी मुझे लिंक करना है, तो मैंने उसको भी यहाँ पर लिंक कर दिया है। बहुत बढ़िया, ठीक है, ठीक है। तो अब यहाँ पर अपना जो स्ट्रक्चर है वो क्रिएट करना शुरू करते हैं। मैंने कहा कि मेरे पास एक ओवरऑल कंटेनर होगा जिसके अंदर मैं सारी की सारी चीज़ें इंसर्ट करने वाला हूँ। इस कंटेनर के अंदर मैंने तीन चीज़ें रखी हुई है। वो तीन चीज़ें क्या हैं? एक तो मेरी हेडिंग है, ठीक है, एक मेरा यूज़र का डेटा है, एक मेरा स्टैट्स का डेटा है। ये तीन प्रकार के चाइल्ड कंटेनर मैं यहाँ पर रखने वाला हूँ। तो हेडिंग के लिए मैंने क्या बोला कि मैंने एच वन टैग का यूज़ कर लिया और हेडिंग आ गई मेरी लीट मैट्रिक, ठीक है। हेडिंग के बाद मैंने अपना यूज़र कंटेनर बनाना है, तो मैंने यहाँ पर ये यूज़र का कंटेनर क्रिएट कर दिया है। बहुत बढ़िया। और यूज़र कंटेनर के बाद मुझे अपना स्टैट्स का कंटेनर बनाना है, तो मैंने स्टैट्स का कंटेनर यहाँ पर क्रिएट कर दिया, ठीक है। ये बात समझ में आती है। अब यूज़र कंटेनर के अंदर मुझे क्या नज़र आता है? यूज़र कंटेनर के अंदर सबसे पहले मुझे एक पैराग्राफ नज़र आ रहा है और इस पैराग्राफ के अंदर मैं क्या बोलने वाला हूँ, enter your user name below, ठीक है। तो आपको आ, अपना यूज़र नेम ऐड करवाना, उसके लिए पैराग्राफ आपने यहाँ पे ऐड कर दिया। एक इनपुट फील्ड और एक बटन आपको यहाँ पर चाहिए, तो आपने क्या कर दिया, यहाँ पे क्रिएट कर लिया यूज़र इनपुट और कंटेनर कर लिया। और इसके अंदर मैंने एक इनपुट फील्ड रखी हुई है, एक इनपुट फील्ड है मेरे पास, टाइप टेक्स्ट है, ठीक है। प्लेस होल्डर में क्या चाहता हूँ मैं, प्लेस होल्डर मैंने बोल दिया enter your user name here, ठीक है। एक आईडी मैंने इसकी रख ली, एक आईडी इसकी रख ली है हमने। आईडी क्या रखी जाए, क्या रखी जाए, आईडी हमने रख दी है इसकी यूज़र इनपुट, ठीक है। एंड आई थिंक इतना काफ़ी है, आई थिंक इतना काफ़ी है, इतना काफ़ी है, आगे बढ़ सकता हूँ मैं। इसके बाद मैंने यहाँ पर एक बटन क्रिएट कर दिया है। बटन के लिए भी मैंने बोला कि मुझे एक आईडी देनी पड़ेगी, तो मैंने इसका नाम रख दिया सर्च बटन, सर्च बटन रख दिया। और इसके अंदर टेक्स्ट क्या चाहता हूँ मैं, इसके अंदर टेक्स्ट में सर्च चाहता हूँ। बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे सब कुछ हो गया, हेडिंग मैंने इंसर्ट कर दी, पैराग्राफ मैंने इंसर्ट कर दिया, इनपुट फील्ड जो चाहिए थे वो बना दी है और बटन मैंने क्रिएट कर दिया, ठीक है।
स्टैट्स के अंदर क्या चाहते हो? स्टैट्स के अंदर भैया मेरे पास दो सेक्शन बन सकते हैं। पहला तो मेरा जो सर्कल वाला सेक्शन है, जो प्रोग्रेस का सेक्शन है बेसिकली, एंड सेकंड मेरा जो कार्ड वाला सेक्शन है। चलो ठीक है, तो मैंने बोल दिया कि सबसे पहले यहाँ पर मेरा प्रोग्रेस का सेक्शन होना चाहिए, तो प्रोग्रेस का सेक्शन आ गया। अब प्रोग्रेस के सेक्शन के अंदर तीन सर्कल मुझे दिख रहे हैं, तीन प्रोग्रेस आइटम मुझे दिख रही है, तो मैंने यहाँ पर प्रोग्रेस आइटम स्टार थ्री ये तीनों क्रिएट कर लिए। इनके अंदर अपन डेटा भी पॉपुलेट कर देंगे फटाफट से। तो एक प्रोग्रेस आइटम के अंदर क्या-क्या चीज़ें आपको नज़र आती है? एक प्रोग्रेस आइटम के अंदर मुझे एक सर्कल क्रिएट करना है और उस सर्कल के अंदर एक लेबल आएगा कि भाई कितने क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हो कितने में से, ठीक है। दो प्रकार की चीज़ें आपके आने वाली है। तो मैंने क्या बोल दिया, मैंने बोल दिया फटाफट से हमने एक इजी प्रोग्रेस नाम का डिव ले लिया, ठीक है। जिस डिव के अंदर मैंने क्या बोला, लेट्स से कि मैंने एक स्पैन टैग ले लिया और स्पैन टैग के अंदर मैं बता दूंगा कि भाई आ, ये इजी लेबल है, इसके अंदर आप अपना इस स्पैन के अंदर अपना डेटा शो कर दो कितने में से कितने इजी क्वेश्चन सॉल्व हुए हैं, और यहाँ मैंने मार्किंग कर दी इजी की, ठीक है। आई थिंक यही रेप्लिकेट कर सकता हूँ पूरा का पूरा हर प्रोग्रेस आइटम के अंदर। और ये वाली प्रोग्रेस आइटम जो है ये किसके लिए है, ये मीडियम के लिए है। ये वाली किसके लिए है, ये मीडियम के लिए है, और यहाँ पर भी मीडियम आना चाहिए। ये प्रोग्रेस आइटम जो है ये भी मीडियम के लिए है, सॉरी हार्ड के लिए है, ये भी हार्ड के लिए है और ये भी हार्ड है, ठीक है। इतना हो गया तो मैंने देखा कि ये मेरी पहली प्रोग्रेस आइटम है, ये दूसरी प्रोग्रेस आइटम है, ये तीसरी प्रोग्रेस आइटम है। इनको मैंने मिनिमाइज़ कर दिया, दिखने थोड़ा साफ सुथरा लगेगा। और ये तीनों प्रोग्रेस आइटम को मैंने इस प्रोग्रेस वाले कंटेनर के अंदर स्टोर कर रखा है। लास्ट में मेरे कार्ड वाला कंटेनर भी तो कोई होना चाहिए, तो मैंने यहाँ पर कार्ड का भी एक कंटेनर बना दिया। मैंने बोला डॉट स्टैट्स के कार्ड्स चाहिए जी, तो स्टैट्स के कार्ड्स के मैंने एक डिव बना दी। अब इसके अंदर अपन लेट से अगेन बहुत सारी चीज़ें हमने सीखी हुई है, तो इसको लेट से अपन जो javascript का कोड लिखेंगे ना उसके द्वारा ही पॉपुलेट करवा लेंगे। अभी स्टार्टिंग में रख ही नहीं रहा मैं कार्ड, जो javascript का अपन कोड लिखेंगे उससे डायरेक्टली यहाँ पर पॉपुलेट करवा लेंगे, ठीक है। और directly populate card here from the JavaScript code, ठीक है जी। इसको अपन ने कमेंट कर दिया, ये बात समझ में आती है, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और क्या कर सकते हैं, इतना काफ़ी है आई थिंक, आगे बढ़ सकते हैं इसको लेके हम, ठीक है। और ठीक है, मैं ऊपर थोड़ा सा क्लीन कर देता हूँ ऊपर से, ऊपर थोड़ा सा गंद मचा हुआ है। आ, इसको clear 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 clear, I think बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा इसे क्लियर करेंगे तो रहने देते हैं। <laughs> Index dot H T M L shortcut कोई है अपने पास? क्लोज टू द राइट, हाँ है भाई। आ, तो यहाँ पे हमने कर लिया इसको क्लोज टू द राइट, बढ़िया। अब इसमें क्लोज टू द लेफ्ट का ऑप्शन है कोई? I don't think so. बढ़िया, सही है। तो ये तीन फाइल हमने फटाफट यहाँ पर रख लिया भाई। तो स्क्रिप्ट डॉट जे एस के भी नीड नहीं है, स्टाइल डॉट सी एस एस की नीड है। तो अभी एक बार फटाफट से जो भी हमारा कोड है इसको फटाफट से एक बार हम लाइव सर्वर पर चला के देखते हैं दिखने में कैसा लग रहा है, और फिर अपन आगे बढ़ेंगे वन बाय वन, ठीक है। चल जा मित्र, गो लाइव।
बढ़िया। तो इस प्रकार का आ रहा है। अगेन दिखने में तो बहुत गंदा लग रहा है अभी के लिए, तो इसको ठीक करते हैं, इसको ठीक करते हैं। हमने बोला सबसे पहले तो भाई साहब आप बाहर आ जाओ और हमारे पास टाइम नहीं है बार बार स्विच करके आपको देखने का, तो फिफ्टी फिफ्टी ले लेते हैं जगह। उसने कहा ठीक है जी, फिफ्टी फिफ्टी ले लेते हैं। चलो, तो हम आए CSS के अंदर, हमने सबसे पहले हमारी ग्लोबल प्रॉपर्टी सेट कर दी। हमने बोला मार्जिन ज़ीरो ले लेना, पैडिंग ज़ीरो ले लेना और बॉक्स साइजिंग जो है बॉर्डर बॉक्स कर देना। लेट्स से फॉन्ट फैमिली जो मैं यूज़ करना चाहता हूँ, कुछ भी रैंडमली चूज़ कर लिया मैंने, टाइम्स न्यू रोमन ले लिया मैंने, ठीक है, जो मेरे को मन कर रहा है मैंने वो ले लिया रैंडमली, तुम्हें जो अच्छा लगे वो तुम ले सकते हो। बॉडी को हमने पकड़ा, हमने बॉडी को पकड़ के बोला कि भाई जो बैकग्राउंड कलर है वो थोड़ा सा बढ़िया सा सुंदर सुशील सा दे दो। अभी ब्लैक ले लिया हमने, ब्लैक पर सुंदर लगेगा नहीं, तो हमने थोड़ा सा ग्रे स्टोन पकड़ ली कि यार ये वाली थोड़ी ग्रे स्टोन अच्छी है, या फिर ब्लू का कोई वेरिएंट उठा के लाते हैं यार। ब्लू का I guess ये सुंदर लगेगा, बहुत गंदा लग रहा है। <laughs> आ, ये ये भी गंदा लग रहा है, ये आई थिंक ये थोड़ा सा और हल्का कर सकते हैं। अगेन मैं फिर से बोल रहा हूँ यार, ये वाला काम मुझसे थोड़ा सा हो नहीं पाता, ये सौंदर्य ऐड करने वाला उतना क्रिएटिव नहीं है मेरा दिमाग ये कलर वगैरह चूज़ करने में, पर चलो ठीक है। कलर को हमने यहाँ पर वाइट कर दिया लेट्स से, ठीक है, सिंपल सा कलर है। तो ये बात समझ में आती है, इतना हमने कर दिया। कितनी हाइट ले ली हमने, हमने बोला कि जो भी व्यू पोर्ट की हाइट है हमने पूरी की पूरी ले ली। डिस्प्ले जो है उसको फ्लेक्स मार्क कर दिया, और जो भी आपका कंटेंट है उसको सेंटर में प्लेस कर दिया। और बहुत बढ़िया, क्या बढ़िया चल रहा है, बहुत बढ़िया, सही चल रहा है। मैंने बोला गैप दे दूं क्या भाई, बहुत ज़्यादा चिपके चिपके से लग रहे हैं। गैप टेन पिक्सल चलेगा क्या? आह नहीं चल रहा, बढ़िया। तो इसको हटा सकते हैं, इसकी कोई नीड नहीं है। तो मैंने बोला कि कंटेनर पकड़ते हैं, जो कंटेनर हमने शुरुआत में ही रख लिया था। सही है स्पेलिंग, आई थिंक सही है। तो यहाँ पर मैंने बोला कंटेनर में सारी की सारी चीज़ें फ्लेक्स के फॉर्मेट में कॉलम में अपना लाइन कर देंगे। अगेन ये वाला थोड़ा स्टाइलिंग वाला, स्ट्रक्चर प्रोवाइड करने वाला पार्ट ज़्यादा टाइम लेता है, उतना इंटरेस्टिंग भी नहीं लगता मुझे। बैकएंड वाला पार्ट, जेएस वाला पार्ट जहाँ पे एंटायर लॉजिक आप लिख रहे होते हो, ब्रेन आप लिख रहे होते हो, वो बड़ा प्यारा लगता है मुझे। तो उसको करते हुए मज़ा आएगा बड़ा, ठीक है। तो उसका वेट कर रहे हैं, वो जल्दी से ये कंप्लीट करते हैं, फटाफट वहाँ पे चलेंगे, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो गैप यहाँ पर हमने ले लिया है, gap to R E M, I guess ये ठीक है। uh, इस कंटेनर का हमने कोई बीजी कलर भी ले लिया है, बीजी कलर भी पकड़ते हैं प्यारा सा कोई। तो हमने यहाँ पर कोई ग्रे कलर पकड़ लिया, लेट से ग्रे कलर ये हमारे पास आ गया है। कुछ पैडिंग हमने यहाँ पर ऐड कर दी, लेट से हमने बोला कि ट्वेंटी पिक्सल की मुझे पैडिंग ऐड करनी है, और लेट से मैंने बोला कि मुझे बॉर्डर रेडियस ऐड करनी है, लेट से पाँच पिक्सल। क्या सुंदर लग रहा है, हाँ धीरे धीरे सुंदर होता जा रहा है ये, बढ़िया मज़ा आ गया। इसकी हमने एक मैक्स विड्थ भी ऐड कर दी है, इसकी मैक्स विड्थ लेट से मैंने 600 पिक्सल ऐड कर दी कि भाई मैक्सिमम विड्थ इसकी 600 पिक्सल होने वाले हैं, उससे ज़्यादा बड़ा ये नहीं होने वाला है। तो आई थिंक ठीक है, आई थिंक ठीक है। और इसकी विड्थ यहाँ पे एक लाइन एक दे सकते हैं कि इसके विड्थ जो है लेट्स से हमने फिफ्टी परसेंट दे दिया कि जो भी पेरेंट होगा उसके फिफ्टी परसेंट विड्थ लेने वाला है। ठीक है, बहुत बढ़िया। आई थिंक क्लियर है, आई थिंक क्लियर है। थोड़ा सही चल रहा है, अगेन कलर अच्छा नहीं लग रहा बिल्कुल भी यार। कलर में कुछ कर सकते हैं क्या? कलर बहुत गंदे चूज़ करता हूँ, ये तो देख लिया मैंने। आई थिंक ये ठीक लग रहा है, सुंदर लग रहा है। सुंदर तो खैर नहीं लग रहा है, पर चलो काम चल जाएगा। ठीक, कलर के ऊपर नहीं जाते, जो मेन चीज़ है उसके ऊपर चलते हैं भाई। कलर में चूज़ कर नहीं पाता हूँ सुंदर सा, बट ठीक है, तुम्हारा प्रोजेक्ट बढ़िया बनवा दूंगा, बढ़िया चलेगा, मज़ा आएगा तुम्हें। ठीक है, चलो ये कलर जो वाइट है ये भी सुंदर नहीं लग रहा है, इसे भी एक बार फटाफट से चेंज कर लेते हैं। वाइट की जगह क्या करा जाए, ग्रीन कर लूँ? <laughs> गंदे गंदे कलर चूज़ कर रहा है ये आदमी। नहीं यार ये ठीक है, आई गेस वाइट ही ठीक है। ठीक है, और चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, बहुत मजाक हो गया। अब हमने बोला टू आर ई एम थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है, इसको one point five R E M कर लूँ तो ठीक है, one point five R E M looks good, इतना तो ठीक लग रहा है, अभी भी ज़्यादा ही लग रहा है वैसे तो। वन आर ई एम कर लेता हूँ, one R E M looks good, I think ये बढ़िया है। अब हम आगे बढ़ सकते हैं। लीट मैट्रिक हेडिंग जो है इसको थोड़ा सा अपन ठीक करना चाहते हैं। जो भी फॉन्ट साइज़ है मैंने से टू आर ई एम मैंने लेट से बोल दिया, कितना हो जाएगा टू आर ई एम में, I think it remain same. अब ठीक है, बढ़िया। तो हमने इसको टू आर ई एम के इक्वल ही बोल दिया और बस ठीक है, चल जाएगा मेरे हिसाब से। उसके बाद हमारा क्या है, हेडिंग के बाद यूज़र कंटेनर है। यूज़र कंटेनर के अंदर चेंजेस अपन करना चाहते हैं, तो मैंने बोला एक के नीचे एक चीज़ें होनी चाहिए जो कि एग्जैक्टली हैं भी। तो हमने बोला कि यूज़र कंटेनर डिस्प्ले मार्क कर दी हमने फ्लेक्स, और फ्लेक्स डायरेक्शन जो है वो मार्क कर दी हमने कॉलम, और हमने यहाँ पर एक गैप असाइन कर दिया इसको लेट से टेन पिक्सल का। क्या सुंदर लग रहा है, आई थिंक सही दिशा में चल रहे हैं, बहुत बढ़िया। आ, हमने सिंपल सी बात बोल दी यहाँ पर, जस्टिफाई कंटेंट हमने कर दिया स्टार्ट में, सब स्टार्ट में लाइन होना चाहिए, बिल्कुल सही, बढ़िया चल रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं है। अब हम आते हैं वापस कंटेनर के बाद क्या है आपका यूज़र इनपुट वाली फील्ड है, नहीं यूज़र इनपुट कंटेनर है जिसमें दोनों चीज़ें हैं। तो इसको अलाइन, इसको फटाफट स्टाइल करते हैं। हमने बोला इस वाले कंटेनर के अंदर हमारे पास बटन और फील्ड दोनों चीज़ें हैं, इसको फ्लेक्स मार्क कर दिया मैंने, और फ्लेक्स डायरेक्शन जो है मैंने यहाँ पे रो ही रखी है जो कि बाय डिफ़ॉल्ट होने वाली है, और जस्टिफाई कंटेंट मैंने स्पेस बिटवीन कर दिया ताकि आप एक्सट्रीम एंड पर प्लेस हो जाएं पूरा का पूरा। बहुत बढ़िया, ठीक है, आई थिंक सही चल रहा है अभी तक, कोई भी दिक्कत नहीं है। अब हमने क्या किया, अब हमने क्या किया इसके बाद मैंने कहा कि जो भी मेरा ये यूज़र इनपुट है अभी बहुत कम विड्थ ले रहा है, इसकी विड्थ को फटाफट से एक बार अपन, आई थिंक यूज़र इनपुट एक आईडी थी, आईडी थी हाँ, तो यहाँ पे हैश लगाना पड़ेगा, हैश टैग, तो यहाँ पर हमने बोला कि यार इसकी जो भी विड्थ थी ना, वो विड्थ आप नियरली सेवेंटी परसेंट ले लो ताकि पूरा तो जाए कम से कम। बढ़िया, अब थोड़ा जा रहा सही। मैंने बोला कि इसको लेट से आप एटी परसेंट ही ले लो, ठीक है। I think it looks good, बढ़िया चल रहा है। मैंने बोला थोड़ी सी पैडिंग की नीड है मित्र को हमारे, तो हमने बोला लेट से यहाँ पे वन आर ई एम की आपने पैडिंग ले ली है, बहुत ज़्यादा हो गई है। Zero point five R E M की आपने पैडिंग ले ली है, अभी भी ज़्यादा लग रही है। Zero point four R E M की आपने पैडिंग ले ली है, now it looks good. Button की बात कर लेते हैं। बटन हमने एक और आईडी ली हुई है, इसको भी स्टाइल करना पड़ेगा। अगेन अभी मैं कोई बहुत ज़्यादा डेप्थ में नहीं देखने वाला स्टाइलिंग को कि भाई सुंदर हो जाए मज़ा आ जाएगा, नहीं नहीं नहीं, थोड़ा बहुत देखने में ठीक लगे, उसके बाद अपन काम शुरू कर देंगे, मेन दिमाग लगाना शुरू कर देंगे। यहाँ पर मैंने पैडिंग ले ली है इसके अंदर कितनी, आ, मैंने बोला कि zero point four R E M, क्या सही है पैडिंग? आई थिंक सही है। और थोड़ा सा बॉर्डर रेडियस वगैरह अपने को बढ़िया करना पड़ेगा ना, नहीं तो मज़ा नहीं आएगा। बॉर्डर रेडियस हमने बोल दिया यहाँ पे ऐसा टेन पिक्सल, कैसा लग रहा है? ज़्यादा हो गया। ऐसा फाइव पिक्सल, कैसा लग रहा है? I think looking good. इसी को हमने रेप्लिकेट कर दिया यहाँ पर भी, ठीक है। चलो ठीक है, तो हमने ये चीज़ें ऐड कर दी। लीट मैट्रिक हो गया, आपके इनपुट फील्ड हो गई, आपकी सर्च बार हो गई। आगे बढ़ सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं। मैंने कहा कि शुरुआत में शुरुआत में जो आपका सर्च ये स्टैट्स वाली गेम है ना, सारी हिडन भी रख सकता हूँ मैं, शुरुआत में हिडन भी रख सकता हूँ, ऐसा कोई इशू नहीं है। तो लेट से मैं ये स्टैट्स कंटेनर को शुरुआत में हिडन मार्क कर दूँ तो, तो क्या होगा? तो क्या हाइड हो रहा है? नहीं हो रहा, ठीक है। तब तो मुझे कमेंट बताना कि ये हाइड क्यों नहीं हुआ, ये हाइड क्यों नहीं हुआ, सीधा यहाँ पे मार्क करने से क्यों नहीं हुआ, वहाँ पे करूँगा तो हो जाएगा भैया। चलो वहाँ करके देख लेते हैं एक बार। स्टार्ट्स कंटेनर मैंने यहाँ से कॉपी कर लिया, मैं यहाँ पे गया, मैंने बोला स्टार्ट्स कंटेनर और डिस्प्ले को मैंने यहाँ मार्क कर दिया हिडन, हिडन होता है ना यहाँ पे, ठीक है। तो हो नहीं रहा है, मुझे बताना कि कहाँ पे गड़बड़ कर रहे हैं हम, ठीक है। मुझे बताना इसमें हमने कहाँ पे गड़बड़ करी है, ये तुम्हारे लिए होमवर्क है, तुम मुझे बताने वाले हो, ठीक है। आगे बढ़ सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं। मैंने कहा कि ईजी मीडियम हार्ड जो यहाँ पर हमने क्रिएट किए थे प्रोग्रेस आइटम्स, उन तीनों प्रोग्रेस आइटम के अंदर मैंने एक चीज़ ना कॉमन कर दी। मैंने बोला ईजी प्रोग्रेस है वो जो है उसके अंदर एक और क्लास दे दी मैंने, इसका नाम सर्कल रख दिया, एक और क्लास दे दी, इसका नाम सर्कल रख दिया, एक और क्लास दे दी, इसका नाम सर्कल कर दिया, ठीक है। तीनों में मैंने सेम क्लास इसलिए दिया क्योंकि मैं सर्कल की कुछ प्रॉपर्टी डिफाइन करने वाला हूँ जो कि तीनों में सेम अप्लाई हम करने वाले हैं, ठीक है। चलो ठीक है, तो मैं यहाँ पे गया, मैंने सर्कल की कुछ प्रॉपर्टी यहाँ पर डिफाइन कर दी। अगेन टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, फटाफट से ऐड करता हूँ। यहाँ पर हिट एंड ट्रायल करने का टाइम वेस्ट करने का इतना टाइम वापस है नहीं, तो फटाफट से इसमें ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पर ये कोड हमने ऐड कर दिया सर्कल क्लास के लिए, और जो सर्कल के अंडर एक और स्पैन टैग है जहाँ पे लेबल्स लगे हैं उन सभी के लिए हमने ऐड कर दिया। तो हमने सिंपल सी बात बोली क्योंकि हमें सर्कल क्रिएट करना था तो हमने हाइट और विड्थ जो है एक्जैक्टली सेम मैच की ताकि स्क्वायर बन पाए, और फिफ्टी परसेंट बॉर्डर रेडियस लेके हमने इसको एक सर्कल में कन्वर्ट कर लिया। कुछ कलर वगैरह चूज़ कर लिया कि भाई बॉर्डर जो है मैं चाहता हूँ कि इस कलर का हो, अगेन तुम्हारी मर्जी तुम कौन सा कलर चूज़ करना चाहते हो।
फ्लेक्स फ्लेक्स वगैरह क्रिएट करके कि ताकि इसके अंदर जो भी टेक्स्ट है या ईजी मीडियम हार्ड या जो भी नंबर्स आ रहे हैं वो सारे के साथ सेंटर लाइन मुझे मुझे करना है। फॉन्ट साइज तुम जो भी लेना चाहो कर सकते हो, सिक्सटीन पिक्सल बोलना चाहो या फिर वन आर ई एम बोलना चाहो, तुम्हारी मर्जी है, ठीक है। और कलर जो है कॉलम्स पता नहीं क्यों लिख दिया मैंने यहाँ पे, यहाँ पे कलर होना चाहिए, कलर जो है वाइट हो गया। फॉन्ट वेट अगेन तुम्हारी मर्जी है, तुम क्या चूज़ कर रहे हो तुम्हारे पर डिपेंडेंट है पूरा का पूरा। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है यहाँ पे कोनिक ग्रेडियंट वाला, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस कोनिक ग्रेडियंट के द्वारा तुम प्रोग्रेस दिखाने वाले हो। यहाँ पे ध्यान से ऑब्जर्व करोगे तो ये वाला जो कलर है, इस कलर की मैंने शुरुआत में वैल्यू जीरो परसेंट दी हुई है। अगर लेट से इसकी वैल्यू को मैं ऐसा फोर्टी परसेंट शुरुआत में देता हूँ तो इससे क्या होगा, तो इससे मैंने ऑब्जर्व किया कि ये लाइट ग्रीन वाला पार्ट फिल हो गया। तो इन शॉर्ट ध्यान से ऑब्जर्व करो, मैंने यहाँ पे एक C S S variable create किया हुआ है। अब इस CSS वेरिएबल की वैल्यू दस परसेंट, बीस परसेंट, पचास परसेंट, तेरह परसेंट, सत्रह परसेंट कितनी होने वाली है, वो आपका javascript, आपका ब्रेन कैलकुलेट करेगा कि जो भी डेटा मेरे पास लीट कोड की एपीआई से आ रहा है या जो भी एपीआई हम यूज़ कर रहे हैं थर्ड पार्टी उससे आ रहा है, उस डेटा को मैं कन्वर्ट करूंगा एक परसेंटेज के अंदर, वो परसेंटेज मैं फीड करूंगा इस वाले वेरिएबल के अंदर, और इस वेरिएबल के आधार पर इस प्रकार से ये इस पाई चार्ट के अंदर, इस डायग्राम के अंदर मुझे दिख जाएगा। ये बात समझ में आए। तो एक कोनिक ग्रेडियंट वाला पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट था, क्योंकि कोनिक ग्रेडियंट के माध्यम से आपने दो कलर को सेटअप कर लिया और अभी के लिए मैंने इस कलर को जीरो परसेंट सेटअप किया हुआ है। जैसे ही मेरे पास वैल्यू आएगी, वैल्यू के हिसाब से मैं इस कलर को, इस वेरिएबल की वैल्यू को चेंज करूंगा, अकॉर्डिंगली यहाँ पर ये पाई चार्ट अपडेट होता जाएगा। गड़बड़ क्या है, हमने जो यूआई सोचा उस यूआई के हिसाब से ये तीनों जो सर्कल थी ये एक रो वाइज मैनर के अंदर थे, तो वो रो वाइज मैनर में मुझे इनको क्रिएट करना है। तो वहाँ चलते हैं फटाफट। मैंने बोला किसके अंदर है ये, प्रोग्रेस वाली क्लास के अंदर है। अगेन यार ये CSS वाली चीज़ थोड़ा टाइम खा जाती है, इसमें कुछ कर नहीं सकते हम, पर चलो ठीक है जो है। तो हमने बोला डिस्प्ले जो है फ्लेक्स कर दो, again flex direction column by default ही होती है, तो वहाँ पर कोई इशू नहीं होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर मैंने बोल दिया कि गैप मेरे को चाहिए एटलीस्ट टेन पिक्सल, या फिर अपन ऐसा कर सकते हैं ना, हमने बोला कि फ्लेक्स डायरेक्शन जो है उसको हमने रो कर दिया और हमने बोल दिया जस्टिफाई कंटेंट जो है उसको स्पेस इवनली कर दिया। तो इससे क्या हुआ, ये सारे के सारे सर्कल इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो गए, ठीक है। आई थिंक इतना ठीक है, आई थिंक इतना ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो अगर मैं यहाँ मार्क करना चाहूँ तो फ्लेक्स रैप को मार्क कर लेता हूँ एक बार कि फ्लेक्स रैप को मैंने रैप कर दिया, तो इससे क्या होने वाला है, इससे अगर मैं जाऊँगा तो सर्कल नीचे चला जाएगा। बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत बढ़िया। एक गैप आई थिंक हमें देना चाहिए, एक गैप हमें देना चाहिए। तो मैंने बोला कि एक गैप मैंने मार्क कर दिया कि एटलीस्ट टेन पिक्सल गैप तो मेरे पास हो ही हो, ठीक है। तो इतना समझ में आता है। तो जब नीचे जाएंगे तब भी थोड़ा गैप रहेगा, ठीक है। आई थिंक ठीक है, मैं ज़्यादा रिस्पॉन्सिवनेस के ऊपर ध्यान दूंगा नहीं, ठीक है, अ, क्योंकि जितना मैं C S, C S S को और इम्प्रूव करने की तरफ जाऊंगा वो होता ही रहेगा, होता ही रहेगा और हम आगे बढ़ ही नहीं पाएंगे, कभी लॉजिक लिख ही नहीं पाएंगे, क्योंकि इसका अंत नहीं है, सौंदर्य बढ़ाने का कोई अंत नहीं है, बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है, ठीक है। चलो।
तो इतनी बात समझ में आती है, अभी इतना है, इतना नज़र आ रहा है। वो हिडन वाली चीज़ तो अब पता लग गई होगी मैंने क्या गलती करी थी और किस प्रकार से तुम उस चीज़ कर सकते हो, वो तुम्हारे लिए होमवर्क में तो खुद से करना। अब क्या बचा है, यहाँ पे कुछ कार्ड्स भैया आपने पॉपुलेट करने के लिए कहे थे, अब वो कार्ड आपने कहा था कि हम डायनामिकली करेंगे अपने javascript के कोड के द्वारा। मैंने कहा हाँ बिल्कुल सही समझा तुमने। तो अब आई थिंक इतना यूआई काफ़ी है और इसके बाद हम आगे बढ़ सकते हैं हमारे javascript के कोड की तरफ कि किस प्रकार से वो सारी की सारी चीज़ें होने वाली है, क्या लॉजिक उसके लिए हम लिखने वाले हैं। तो मैंने यहाँ पर ये javascript की फ़ाइल हमने अपनी ओपन कर दी है और मैंने सिंपल सी बात बोली कि सारी की सारी चीज़ें जो भी लॉजिक मैं अभी लगाने वाला हूँ, जो भी एपीआई मैं अभी कॉल करने वाला हूँ, first I am making sure कि सारा का सारा डोम का जो कंटेंट है पूरा लोड हो जाए। जब डोम का पूरा कंटेंट लोड हो जाएगा उसके बाद ही मैं अपना दिमाग लगाऊंगा कि भाई क्या क्या फंक्शन मुझे लिखने हैं। तो मैंने यहाँ पे एक इवेंट लिसनर लगा दिया। मैंने बोला document dot add event listener किस चीज़ के ऊपर, मैंने बोला जब भी डोम कंटेंट पूरा लोड हो जाएगा तब आप इस फंक्शन के अंदर चले जाना। बहुत बढ़िया। तो उससे पहले कोई फंक्शन के अंदर आप गए ही नहीं। तो अब सारा का सारा लॉजिक मैंने इसके अंदर डाल दिया कि जब भी पूरा पूरा डोम लोड हो लोड हो जाएगा उसके बाद आप यहाँ पे रन करना। अब क्या क्या चीज़ें मुझे करनी चाहिए, क्या क्या फंक्शन है, क्या क्या स्टेप मैं क्रिएट कर सकता हूँ। मैंने सिंपल सी बात बोली कि भाई मैं कुछ भी नहीं करूंगा जब तक आप सर्च पे क्लिक नहीं करोगे। तो सर्च बटन पे क्लिक करना बहुत इंपॉर्टेंट होगा मेरे लिए, उसके बाद ही हम आगे बात करेंगे। मैंने कहा बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके बारे में मुझे यहाँ पर जानना चाहिए कि मैं इनपुट फील्ड से डेटा उठाऊंगा, है ना, यूज़र नेम जो भी इनपुट में दोगे, सर्च बटन का भी मुझे पता होना चाहिए एलिमेंट का कि क्लिक हुआ है कि नहीं हुआ है। मुझे ये वाले स्पैन टैग्स का भी पता होना चाहिए ताकि मैं इनमें डेटा फिल कर पाऊँ। कुछ कार्ड्स हैं जो HTML में आपने अभी तक क्रिएट नहीं किया पर कभी ना कभी करोगे, उनका भी पता होना चाहिए ताकि वहाँ पर डेटा पॉपुलेट कर पाओ। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे ऐसे एलिमेंट्स हैं जिनके बारे में ज्ञान मेरे को फर्स्ट हैंड पे होना चाहिए। तो फटाफट से मैंने उन एलिमेंट्स को यहाँ पर ऐड कर दिया। आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगा ज़्यादा, अपन ऑन द स्पॉट ऐड करते हैं फिर आपको एक बार दिखा देंगे। तो हमने यहाँ पर इस प्रकार से सारे के सारे एलिमेंट को फेच कर लिया डॉक्यूमेंट से, ठीक है। तो कुछ क्लासेस के द्वारा फेच किया है, कुछ आईडीज़ के द्वारा फेच किया। तो सर्च बटन हमारे पास आ चुका है, इनपुट यूज़र का आ चुका है, स्टैट्स कंटेनर, तीनों टाइप के सर्कल आपके यहाँ पे आ गए हैं और तीनों टाइप के लेबल आपके यहाँ पर आ गए हैं, और जो कार्ड्स का कंटेनर था जहाँ पे सारे कार्ड आप पॉपुलेट कराने वाले हैं वो सब आ चुका है। पता कैसे लगा हमें क्या क्या यहाँ पर रखना और क्या क्या नहीं रखना? बहुत आसान था। यूज़र इनपुट में कुछ ना कुछ यहाँ पे इंसर्ट करते, दैट्स वाई यहाँ पे यूज़र इनपुट ले लिया, बटन पे क्लिक करते, दैट्स वाई आपने बटन ले लिया। दो चीज़ तो यहाँ पर ये हो गई। तीनों सर्कल मुझे चाहिए तो तीनों सर्कल हमने यहाँ पर ही ले ली, क्योंकि तीनों सर्कल के अंदर आप पॉपुलेट करने वाले हैं कि ईजी कितने क्वेश्चन सॉल्व किए, मीडियम कितने किए, हार्ड कितने किए हैं। और एट द एंड आप यहाँ पे सारे सारे कार्ड पॉपुलेट करने वाले हैं, तो कार्ड के लिए आपने यहाँ पर ये ले लिया। अ, इस सर्कल के अंदर आप जहाँ पर एग्जैक्ट डेटा पुश करेंगे वो ये लेबल्स हैं, तो इसलिए लेबल को भी यहाँ फेच कर लिया। हो सकता है कुछ चीज़ें कम यहाँ पे हमने अभी फेच करे हों एलिमेंट्स या ज़्यादा भी किए हो सकते हैं। एट द एंड जब सब कुछ कंप्लीट हो जाएगा तो हम सोच सकते हैं किसको हटाना है या फिर कुछ और नया ऐड करना है तो क्या ऐड करना है, ठीक है। तो ये हमने क्रिएट कर लिया। लॉजिक क्या होना चाहिए, मैंने सिंपल सी बात सोची कि अगर यूज़र आएगा तो वो यूज़र नेम को यहाँ पे एंटर करेगा और सर्च पे क्लिक कर देगा। तो सर्च पे क्लिक करने का इवेंट लिसनर मेरे पास यहाँ पर होना चाहिए। तो मैंने सिंपल सी बात बोली कि भाई सर्च बटन के ऊपर हमने ऐड कर दिया इवेंट लिसनर, और कौन सा इवेंट लिसनर कर दिया ऐड, हमने बोल दिया कि जो भी इसके ऊपर क्लिक करेगा।
ठीक है। तो सर्च बटन के ऊपर हमने ऐड कर दिया कि इवेंट लिसनर, और इवेंट लिसनर हमने ऐड कर दिया है क्लिक के लिए कि भाई जब भी क्लिक होगा तब आप आ, इसे रन करना। किसको रन करना, तो आपने यहाँ पर लेट से कोई फंक्शन लिख दिया कि भाई ये वाले फंक्शन को रन कर देना जब भी आपका इवेंट, ये जब भी इस बटन के ऊपर क्लिक होगा। तो आप क्या करने वाले हैं, बटन पे क्लिक होते ही सबसे पहला टास्क मेरा होना चाहिए कि जो भी इनपुट यहाँ पर यूज़र नेम दिया गया है उस यूज़र नेम को फेच करके लाऊं, ठीक है। तो मैंने बोला यहाँ पे const user name will be equal to, नाम क्या है इसका, uh, इस फील्ड का हमने यहाँ फेच कर रखी है, यूज़र नेम इनपुट है इसका नाम। यूज़र नेम इनपुट में जो भी वैल्यू है वो आपने फेच कर ली, ठीक है, वो फेच कर ली। हमारे लिए हम देखना चाहते हैं कि सही वैल्यूज़ फेच हो रही है कि नहीं हो रही, तो हम एक बार यहाँ पर लॉग कर लेते हैं, लॉगिंग यूज़र नेम, और हमने यहाँ पर यूज़र नेम को एक बार प्रिंट करा के देख लिया, ठीक है। एक बार इसको रन करके देख लेते हैं चल भी रहा है कि नहीं चल रहा। तो हमने यहाँ पे इंस्पेक्ट कर लिया, इंस्पेक्ट करके हम चले गए कंसोल के ऊपर और हमने यहाँ पे टाइप कर दिया Love Babbar. अगर मैं सर्च कर रहा हूँ, बहुत बढ़िया, तो हम इसको फेच तो कर पा रहे हैं, जो भी बटन पे क्लिक करने से अपन इस वैल्यू को फेच तो कर पा रहे हैं, बढ़िया। तो सबसे पहला टास्क मेरा क्या होना चाहिए कि क्या जो भी यूज़र नेम दिया गया है क्या वो एक वैलिड यूज़र नेम है या नहीं है। तो लेट्स से मैंने यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट कर लिया, ये फंक्शन मेरे को ट्रू या फॉल्स रिटर्न करता है। फंक्शन का नाम है वैलिडेट यूज़र नेम, तो आप यहाँ पे इसको यूज़र नेम देते हैं और ये अकॉर्डिंगली आपको रिटर्न करता है ट्रू और false based on a regex regular expression. Particular आपका लीट कोड यूज़र नेम के लिए अपन कोई फेच कर लेंगे, अभी चैट जीपीटी से मांग लेंगे कि भाई एक रेगुलर एक्सप्रेशन दे दो लीट कोड के U R N user name के लिए, अकॉर्डिंगली अपन टेस्ट कर लेंगे या फिर चेक कर लेंगे एम्प्टी तो नहीं है। तो लेट्स से मैंने यहाँ पर इस प्रकार से बोल दिया कि हम चेक कर लेते हैं यूज़र नेम डॉट ट्रिम करके, आ, कहीं ये एम्प्टी स्ट्रिंग के इक्वल तो नहीं। तो अगर ये एम्प्टी स्ट्रिंग के इक्वल है तो मैं रिटर्न फॉल्स कर दिया। अलर्ट डायलॉग दे देता हूँ एक बार कि user name should not be empty, ठीक है, और रिटर्न कर दिया मैंने फॉल्स, बढ़िया, ठीक है। अब एक रेगुलर एक्सप्रेशन लेके आते हैं, आप चाहो तो जीपीटी से मांग लो कि भाई एक रेगुलर एक्सप्रेशन अपने को चाहिए और अकॉर्डिंगली यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर दो। किस प्रकार, इस प्रकार। तो ये हमारा एक रेगुलर एक्सप्रेशन यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। और हमें क्या करना है, हमें इसको टेस्ट करना है भाई कि क्या आंसर आता है। तो हमने इस प्रकार से बोल दिया कि लेट या कॉन्स्ट ले लो, const is matching is equal to जो भी आपका रेगुलर एक्सप्रेशन है उसके ऊपर आपने टेस्ट कर लिया आपके यूज़र नेम को। अगर तो मैच कर जाएगा तो ट्रू आंसर आएगा, नहीं कर पाएगा तो फॉल्स आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से आपने वैलिडेशन लगा दी, ठीक है। आ, इस प्रकार से आपने वैलिडेशन लगा दी जैसा भी है।
या फिर हम इस प्रकार भी इसको कर सकते थे कि अगर ये मैच नहीं कर रहा है regex dot test dot user name, या फिर इसको इस प्रकार कर सकते हैं कि बार बार लिखने से अच्छा है कि एक बार आपने यहाँ पे टेस्ट कर लिया है, आप यहाँ पे चेक कर लो इफ़ अगर ये मैच नहीं कर रहा है, अगर ये मैच नहीं कर रहा है तो उस केस में आपने एक और अलर्ट दिखा दिया कि इनवैलिड यूज़र नेम, ठीक है, बढ़िया। अगेन ये जीपीटी से जनरेट करवाया हमने रेगुलर एक्सप्रेशन, तो इसकी करेक्टनेस पे एक बार आप ध्यान दे देना कि सही में करेक्ट उन्होंने जनरेट किया है कि नहीं किया है। अभी के लिए मान के चलेंगे ठीक है सही किया होगा, कोई ऐसे इशू नहीं है, ठीक है। तो ये फंक्शन हमने क्रिएट कर लिया जो कि ट्रू या फॉल्स रिटर्न करता है कि यूज़र नेम जो आपको इनपुट में आया है वो वैलिड है नहीं है। तो आपने सिंपल सी बात बोली, आपने बोला चेक कर लेते हैं कि अगर मेरा यूज़र नेम जो है वो वैलिड है, अगर मेरा यूज़र नेम वैलिड है तो क्या करूं? अगर आपका यूज़र नेम वैलिड है तो हमने जो यहाँ पर अभी A P I end point देखा है, इस A P I end point में यूज़र नेम को डालकर फटाफट से इससे डेटा मंगवा लो। मैंने कहा वेरी गुड। तो इसका मतलब मैंने यहाँ पे एक और फंक्शन लिख लिया, इसको मिनिमाइज कर सकता हूँ मैं, ठीक है। मैंने यहाँ पर एक और फंक्शन लिख लिया और फंक्शन क्योंकि मैं यहाँ पे एक एपीआई कॉल करने वाला हूँ तो एसिंक फंक्शन हो गया ये। एसिंक फंक्शन नाम कर दिया मैंने इसका फेच यूज़र डिटेल्स। तो फेच यूज़र डिटेल्स नाम का आपने एक फंक्शन लिख लिया है और इस फंक्शन को मैंने यहाँ पर कॉल करवा दिया कि भाई यूज़र डिटेल फेच कर देना अगर वैलिड यूज़र नेम तुम्हें मिलता है तो। बढ़िया, ठीक है। तो जब भी सर्च बटन पर क्लिक करोगे, क्लिक करने पे आपके इनपुट फील्ड में जो भी वैल्यू है वो वैल्यू पहले एक वेरिएबल में आपने रख ली, आप उसको वैलिडिटी चेक करके आए क्या ये वैलिड वैल्यू है या नहीं है, और उसके बाद आपने उसके लिए कॉल लगा दी कि भाई फेच कर लेना वैल्यूज़ जो भी इस यूज़र नेम के लिए लीटकोड प्रोवाइड करना चाहता है या वो एपीआई प्रोवाइड करना चाहती है। बहुत बढ़िया। अब यहाँ पर मुझे फेच यूज़र डिटेल को पॉपुलेट करना पड़ेगा। यहाँ पे क्या करना चाहिए, सबसे पहले मैंने बोला कि अपन क्या कर सकते हैं, क्योंकि मैं यहाँ पर एक एपीआई कॉल करने वाला हूँ तो सबसे पहले कि यूआरएल यहाँ पर मेंटेन कर लेता हूँ एक बार। URL will be equal to, तो give me one second, URL को फटाफट लेकर आता हूँ मैं, ठीक है। तो हमने बोला यहाँ पे हम गए, ये हमने यहाँ से उठा लिया और हमने इस प्रकार से इसे रख लिया। अगेन कॉन्फिडेंस थोड़ा सा कम है इस यूआरएल के ऊपर मेरे को कि चलेगा कि नहीं चलेगा, बट ठीक है मान के चल लेते हैं अभी चलेगा, ठीक है। तो इसको हमने यहाँ से यूज़र नेम को हटाया और हमें क्या वैल्यू रखनी है यहाँ पर यूज़र नेम की जो हमारी इनपुट में आ रही है। तो हमने कहा जो भी इनपुट में वैल्यू आ रही है, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, ये रहा, उस वैल्यू को यहाँ पर रिप्लेस कर देना। तो इतना आपका यूआरएल सेम रहने वाला है और इसके बाद जो भी यूज़र नेम होगा वो यहाँ पर रिप्लेस हो जाएगा, ठीक है। यूआरएल मेरा बढ़िया बन गया। मैंने यहाँ पर, क्योंकि मुझे पता है कि मेरी आ, एक नेटवर्क कॉल जा रही है, एसिंक ऑपरेशन हो रहा है। तो मैंने यहाँ पे बोल दिया कि const response will be equal to, आपने वेट कर दिया, फेच एपीआई का यूज़ कर लिया, इस यूआरएल के ऊपर आपने गेट रिक्वेस्ट मार दी, बहुत बढ़िया, ठीक है। आ, आपने बोला कि इफ़ अगर आपका जो रिस्पॉन्स है वो ओके स्टेटस आपको नहीं दे रहा है तो इस केस में आपने लेट से एक एरर थ्रो कर दिया, इस केस में आपने एक एरर थ्रो कर दिया और वो एरर क्या कह रहा है, आ, कुछ भी कह सकते हैं यार, आ, क्या करें क्या करें क्या करें, unable to fetch the user details, ऐसा करके मैंने कुछ लिख दिया, ठीक है। और लेट से अगर एरर नहीं दिया तो हमने डेटा यहाँ से निकाल लिया, data would be equal to, let से मैंने इसको कांस्टेंट मार्क कर दिया, data will be equal to await कर दिया क्योंकि एसिंक ऑपरेशन है, आपने बोल दिया रिस्पॉन्स डॉट जेसॉन। अगेन मैं चाहता हूँ एक बार देखना कि सब कुछ सही चल रहा है कि नहीं चल रहा, तो मैंने कुछ लेवल ऑफ लॉगिंग यहाँ पर ऐड कर दी, लॉगिंग डेटा, बढ़िया, ठीक है। तो आगे करेंगे बात, आगे और चीज़ें करेंगे, पर उससे पहले एक बार मैं देखना चाहता हूँ कि इतना पार्ट चल रहा है या नहीं चल रहा है। कैच भी रख दिया, फाइनली ब्लॉक भी बना दिया, अभी बताता हूँ कि नीड क्यों पड़ने वाली है इन सब चीज़ों की, फिर समझ लेते हैं। मैंने सिंपल सा एक यूज़ केस बनाया कि जब भी मैं सर्च बटन में क्लिक करता हूँ, मैं चाहता हूँ कि ये बटन सर्च की जगह सर्चिंग टेक्स्ट दिखाने लग जाए और साथ में डिसेबल हो जाए। तो यहाँ दो चीज़ें मैंने और ऐड कर दी कि भाई जो भी मेरा सर्च बटन है उसके अंदर मैंने क्या बोल दिया कि उसका टेक्स्ट कंटेंट जो है वो चेंज हो जाना चाहिए, किसमें, सर्चिंग डॉट डॉट डॉट, ठीक है। आ, और साथ में मैंने बोला कि सर्च बटन जो है उसको डिसेबल्ड भी मार्क कर देंगे, disabled is equals to true. Check करते हैं क्या मैं क्लिक करता हूँ तो चलेगा नहीं। सर्च पे क्लिक किया, user name should not be empty, बढ़िया, अलर्ट सही चल रहा है। मैंने बोला कि यहाँ पर लेट से मैंने बोल दिया Love Babbar और मैंने सर्च किया, सर्चिंग आई, डिसेबल हो गया, वेरी गुड, बढ़िया चल रहा है। Logging user name love Babbar, ठीक है, सर्चिंग पे चल रहा है, डिसेबल ट्रू है, ठीक है। हमारा डेटा नहीं आया अभी तक यार, डेटा प्रिंट करने के लिए बोला, डेटा नहीं आया, ओके। तो ये एपीआई थोड़ा सा ज़्यादा टाइम ले रही है डेटा लेके आने में। देखो हमने सर्चिंग करवाई, ठीक है, हो गया, डिसेबल ट्रू कर दिया, ठीक है, हो गया, एपीआई कॉल मारी, गई हुई है, डेटा नहीं आया अभी तक, क्योंकि आता तो यहाँ पर लॉग हो जाता लॉगिंग डेटा करके, अभी तक आया नहीं, कुछ तो गड़बड़ है, दया फट गया। <laughs> तो ये सर्विस अनअवेलेबल स्टेटस दिखा रही है, मुझे वैसे शक था इसके ऊपर चलेगा कि नहीं चलेगा, पर ठीक है। तो ये नहीं चल रहा <laughs> तो ये नहीं चल रहा है, ओके ओके, नहीं चल रहा है। हम्म, चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं एक बार क्या कर सकते हैं। कैच ब्लॉक की बात करते हैं। कैच के अंदर हमने क्या कर दिया, हमने सिंपल सा बोला कि जो भी स्टार्ट्स कंटेनर मेरे पास है उस स्टार्ट्स कंटेनर के अंदर मैंने एक HTML कोड डाल दिया फटाफट से। हमने बोला कि यहाँ पर हम एक पैराग्राफ का यूज़ कर लेते हैं और पैराग्राफ के अंदर अपन मार्क कर देंगे कि नो डेटा फाउंड करके, ठीक है। पैराग्राफ के अंदर हमने मार्क कर दिया नो डेटा फाउंड कर दिया, इस प्रकार से जब भी मेरे पास कोई एरर आ रहा है। और फाइनली के अंदर, फाइनली जब आपका स्टेटस हो जाए, चाहे एरर आया हो चाहे ना आया हो। तो आपने बोला फाइनली आप इसको वापस पहले जैसा कर दो कि सर्च, और इसको वापस से आप फॉल्स मार्क कर दो कि अब इस बटन को यूज़ किया जा सकता है। आई थिंक इतना ठीक है, इतना ठीक है। एक बार वापस आते हैं, मैं यहाँ पे गया, मैं Love Babbar लिखा, मैंने सर्च पे लगाया, वो सर्च कर रहा है, सर्च कर रहा है, कर रहा है, अभी तक तो कोई डेटा नहीं आया है। टाइम लग रहा है, टाइम लग रहा है, क्या पता चल जाए, क्या पता ना चले, कुछ भी हो सकता है। थोड़ा उतना ट्रस्ट वर्दी एपीआई एंड पॉइंट कुछ खास लग नहीं रहा मुझे। अपन सी, अपने को सीधा लीट कोड ही कॉल करना पड़ेगा। लीट कोड के जो ग्राफ क्यूएल वाले एपीआई एंड पॉइंट था उसे यूज़ कर लेंगे हम, अगर ये नहीं चला तो। तो वेट करते हैं तब तक, तब तक वेट करते हैं क्या होता है। टाइम लग रहा है, टाइम लग रहा है, कुछ नहीं कर सकते, वेट करना पड़ेगा। हम्म, हम्म, हम्म। टाइम आउट ही होगा मेरे हिसाब से ये, और फिर तुम्हारा नो डेटा फाउंड तुम्हारा पैराग्राफ दिखना चाहिए यहाँ पे। इंस्पेक्ट कर रहे हैं, कंसोल में जा रहे हैं, अभी तक तो कुछ प्रिंट हुआ नहीं है, बहुत ज़्यादा टाइम लग गया यार। आई थिंक ये एपीआई नहीं चलने वाली, ठीक है, तो अपने को कुछ और यूज़ करना पड़ेगा, इसके अलावा कुछ और यूज़ करना पड़ेगा। तो हम गए और यहाँ पर जो पहला इन्होंने एंड पॉइंट बताया था कि आप लीट कोड का ये वाला एंड पॉइंट यूज़ कर सकते हैं, इसे यूज़ करने की कोशिश कर लेते हैं। तो ये अपन ने उठा लिया है यूआरएल, और ये यूआरएल मैंने अपडेट कर दिया है यहाँ पर कि ये मेरा यूआरएल बनने वाला है। ध्यान से ऑब्जर्व करोगे तो तुम्हें यहाँ पर उन्होंने बोला होगा कि ये जो रिक्वेस्ट है ये गेट टाइप तो नहीं होने वाली है। तो हम गए, ये क्वेरी है पूरी की पूरी, ठीक है, क्योंकि एक बार ये देखना पड़ेगा लीट कोड की जो एपीआई है किस प्रकार से है। तो हमने बोल दिया LeetCode API based on user name GraphQL, देखते हैं क्या आता है। अ, ना ना ना, ये नहीं, ये नहीं है। ग्राफक्यूएल स्कीमा यूज़र नेम, इस प्रकार से आपको क्रिएट करनी पड़ेगी यार, कुछ तो मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। ओके, तो यहाँ पर थोड़ी सी रिसर्च करनी पड़ेगी, ठीक है, थोड़ी सी रिसर्च करके अपने को लेके आना पड़ेगा ये, उसके बाद ही समझ में आएगा। यहाँ पे कुछ मिला यार, कुछ मिला। Get public user profile, LeetCode, LeetCode, इससे कर सकते हैं, इससे कर सकते हैं, कर सकते हैं, पर मैं चाहूँगा कि मैं इनमें, इन चीज़ों में भी ना घुसूँ कि क्या पैकेज इंसर्ट किया, ये किया। जब बैक एंड के अंदर जाएंगे तब इनका यूज़ कर सकते हैं, तब ज़्यादा मज़ा आएगा। अभी मैं चाहता हूँ कि नॉर्मल मेरे पास कोई एपीआई कॉल आपको मैं करके दिखा दूँ बस, और कुछ नहीं है, इतना करना चाहते हैं बस। अभी हम कुछ ढूंढते हैं, कुछ मिलता है ठीक है, नहीं तो मैं ढूंढ के फटाफट से तुम्हारे को दिखा देता हूँ किस प्रकार चीज़ें काम करने वाली है, ठीक है। इसको हमने एक बार ओपन कर लिया है, API URL this, profile user name, click here, demo. यहाँ पे किसी व्यक्ति ने क्रिएट किया हुआ है, आई थिंक हमें खुद ही कर लेना चाहिए रादर देन मैं अब जाके पचास लोगों को देखूं। अपन फटाफट से आपको दिखाते हैं किस प्रकार से आपको यहाँ पे क्वेरी क्रिएट करनी पड़ेगी। बेसिकली जो भी हमने लास्ट क्लास में सीखा था फेच एपीआई के लिए, वही हमें यहाँ पे रेप्लिकेट करना है। हमें एक पोस्ट रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी और पोस्ट रिक्वेस्ट के द्वारा मुझे पूरा डेटा मिलने वाला है यूज़र का। और कैसे मिलेगा डेटा भैया दिखाना, चलो आओ देख के आते हैं। तो मैंने कहा ये लक्ष्य की प्रोफाइल थी, मैं यहाँ पे गया, मैंने इंस्पेक्ट कर दिया। इंस्पेक्ट करके अपन आगे नेटवर्क टैब के अंदर थोड़ा सा छोटा कर दिया हमने इसको। हमने बोला आप आ जाओ राइट साइड के अंदर और आप आ जाओ यहाँ पे, ठीक है। तो अभी के लिए क्लियर किया, यहाँ पे इसको रीलोड किया और देखते हैं यहाँ पे ग्राफ क्यूएल की कौन कौन सी रिक्वेस्ट गई हैं, ठीक है। सर्च करते हैं ग्राफ क्यूएल, तो ग्राफ क्यूएल की बहुत सारा डेटा यहाँ पे जा रहा है। मैंने बोला ये नहीं, ये नहीं चाहिए, ये ये भी नहीं चाहिए, ये ये भी नहीं चाहिए, ये एक बार देख लेते हैं क्या है ये, हम्म, ये नहीं, ये बढ़िया। तो ये चाहिए अपने को, ध्यान से ऑब्जर्व करो। यहाँ लिखा हुआ आ रहा है कि भाई इजी कितनी सॉल्व करें हैं, मीडियम कितने सॉल्व करें हैं, हार्ड कितने सॉल्व करें हैं, यही चाहिए डेटा मुझे, ठीक है। यही डेटा अपने को चाहिए और अपन आगे बढ़ सकते हैं इसको देख के। तो हमने क्या किया, यहाँ पे चेक किया, ध्यान से ऑब्जर्व करो, ये तुम्हारा रिक्वेस्ट यूआरएल है जो अगेन एग्जैक्टली सेम है जो हमने अभी यहाँ पर पेस्ट किया हुआ है ना, यही वाला यूआरएल है, कोई नई चीज़ तो नहीं है। और इस यूआरएल के साथ पोस्ट रिक्वेस्ट है जो हम डिस्कस करते हैं, पोस्ट रिक्वेस्ट है ये। अगेन चीज़ें बहुत सारी यहाँ पर उन्होंने भेजी हुई है साथ में, अपने को इतनी चीज़ें भेजने की नीड नहीं पड़ेगी, अपने को नॉर्मल बस एक क्वेरी भेजनी पड़ेगी, हेडर भेजना पड़ेगा और आई थिंक uh, बात बन जानी चाहिए इसके अलावा, ठीक है। तो क्वेरी अगेन एक सेट फॉर्मेट होगा, उसी सेट फॉर्मेट के अंदर अपन जो ग्राफ की ग्राफ क्यूएल की क्वेरी है वो भेजेंगे। क्वेरी के साथ में ही आपका पूरा इनपुट भी जाएगा, इनपुट मतलब यूज़र नेम, और अकॉर्डिंगली आपका आउटपुट आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये सारी हर चीज़ें हेडर में डाल के भेजी हुई है, हमें इतनी चीज़ें देने की नीड नहीं है। अपन वही जेसन वाली चीज़ इंसर्ट करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो आपका टाइम वेस्ट नहीं करते, फटाफट से मैं सारी सारी चीज़ें लेके आता हूँ और अपन फिर इसको ऐड करते हैं यहाँ पे। तो हम डेटा लेके आ चुके हैं, ठीक है, और हमने यहाँ पर पेस्ट कर दिया है। ध्यान से ऑब्जर्व करते हैं, तो टारगेट यूआरएल अगेन जो पुराना वाला यूआरएल है वही यूआरएल यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। साथ में हेडर हमने यहाँ पर क्रिएट कर लिया है, लास्ट टाइम ही पोस्ट रिक्वेस्ट जो हमने की थी यही सेम हेडर हमने क्रिएट किया था, कुछ नया नहीं है इसके अंदर। थर्ड वन इज़ हमने यहाँ पर uh, इस प्रकार से ये पूरी की पूरी क्वेरी क्रिएट कर ली है, ठीक है। इसमें कुछ नहीं कर सकते, इसमें आपने बस बता दिया कि आपको क्या क्या चीज़ें चाहिए, वो सारी चीज़ें यहाँ पर राइट डाउन आपने कर दी है, ठीक है। अगेन ग्राफ क्यूएल के अंदर ज़्यादा मैं जाना चाहूँगा नहीं, उतना स्कोप में भी नहीं है इस पूरे लेक्चर के। तो एक क्वेरी आपने क्रिएट कर ली है सारे के सारे डेटा के लिए और यूज़र नेम आप यहाँ पर इंसर्ट कर देंगे। तो मैंने यूज़र नेम को यहाँ से हटाया और मैंने कहा कि भाई यहाँ पर हम करने वाले हैं, और क्या करने वाले हैं, जो भी हमारा यूज़र नेम होगा, यूज़र नेम इस प्रकार से, ठीक है।
तो आपने अपना यूज़र नेम यहाँ पर इंसर्ट कर दिया इस प्रकार से। तो ये आपका पूरा का पूरा code again post method post query post request आपकी जा रही है, तो आपने ऑप्शंस भी क्रिएट करने पड़ेंगे। तो ये आपने क्वेरी क्रिएट, ये आपका टारगेट यूआरएल है जो कि आपने यहाँ पर इंसर्ट कर दिया है। ये आपके ऑप्शंस हैं जो कि आपने यहाँ पर इंसर्ट कर दिए हैं। ऑप्शन के अंदर ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे तो बॉडी के अंदर आपने ग्राफ क्यूएल यहाँ पर इंसर्ट किया हुआ है। तो इस पूरे के पूरे कोड को यहाँ से लेके यहाँ तक अपन ने कट कर लिया, इसकी नीड नहीं है, अब इसको हटा सकते हैं, अपन आगे बढ़ सकते हैं इसको लेके। और हमने कहा कि जहाँ पर भी मैं ये फेच कॉल मार रहा था अब मुझे इसकी नीड नहीं है, हम अपडेटेड कोड को यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं। अपडेटेड कोड हमने यहाँ पेस्ट कर दिया और बढ़िया, ठीक है। तो एक बार देखते हैं फिर से क्या हुआ। तो हमने क्या बोला है कि जैसे ही फेच यूजर डिटेल की कॉल आती है, सबसे पहले सर्च बटन के टेक्स्ट कंटेंट को आप सर्चिंग में कन्वर्ट कर दो और बटन को डिसेबल कर देना कि दोबारा से कोई और उस पर क्लिक ना कर पाए। टारगेट यूआरएल आपने यहाँ पर सेट कर लिया कि इस यूआरएल मुझे जाना है। ये मैंने हेडर्स यहाँ पर क्रिएट कर लिए क्योंकि ऑप्शन मुझे क्रिएट करने हैं, पोस्ट रिक्वेस्ट मार रहा हूँ तो ये मैंने ऑप्शन यहाँ पर क्रिएट कर लिए हैं। फेच जहाँ पर भी मैं कर रहा हूँ वहाँ मैंने ऑप्शन पास कर दिया, टारगेट यूआरएल पास कर दिया। एक चीज़ यहाँ पर गौर करने वाली है क्योंकि यहाँ पे ग्राफ क्यूएल की एपीआई अपन यूज़ कर रहे हैं तो अपने यहाँ पे क्वेरी भी देनी पड़ेगी, एक्जैक्टली हम चाहते क्या हैं और किस यूज़र नेम के लिए चाहते हैं वो हमने यहाँ पर स्पेसिफाई कर दिया। तो ये पूरा स्पेसिफाई करने के बाद हमने एक पोस्ट रिक्वेस्ट हिट कर दी है और मैं आशा करता हूँ कि हम सही से पोस्ट रिक्वेस्ट हिट कर पाए होंगे। तो फटाफट से यहाँ पे इंस्पेक्ट करते हैं और देखते हैं कि इस बार चलेगा कि नहीं चलेगा। और हमने इसको बोल दिया कि भाई आप नीचे जाओ, नीचे चला गया। हमने बोला चलो शुरू करते हैं। तो अब अगर मैं यहाँ पे आगे सर्च मारूँ तो कहता है शुड नॉट बी एम्प्टी. मैंने बोला कि नाम बता दो, इसने बोला love babbar, मैंने बोला सर्च कर दो, बढ़िया, ठीक है। पहले से कुछ अलग आ रहा है, पहले से कुछ अलग आ रहा है। अगेन डेटा नहीं आ पाया तो हमने जो नो डेटा फाउंड वाला जो लॉजिक भी डाला था यहाँ पर वो भी बिल्कुल सही चल रहा है, कोई भी कोई भी इशू नहीं है, ठीक है। ऑब्जर्व करते हैं क्या इशू है। अगेन ये भी चीज़ें वैसे बैक एंड में डिस्कस करने योग्य थी, वहाँ पर डिस्कस करते बट ठीक है, मज़ा आ रहा है, कुछ कुछ चीज़ें गलत हो रही हैं, इनको ठीक करते हुए चलेंगे अभी। तो यहाँ पे ऑब्जर्व करोगे तो यहाँ पर कुछ ब्लॉक्ड बाय कोर्स आ रहा है, ठीक है, ब्लॉक्ड बाय कोर्स आ रहा है। तो आपका जो लीट कोड का सर्वर है वो जो हमारी रिक्वेस्ट जा रही है इस पर्टिकुलर एड्रेस से उसको फुलफिल नहीं कर रहा है, उसको ब्लॉक कर रहा है, ठीक है। तो जनरली ऐसे सिनेरियोज के अंदर आप <laughs> एक छोटू सा प्यारा सा हैक लगा लेते हैं, एक प्रॉक्सी यूआरएल का यूज़ करते हैं। तो हम क्या करेंगे, थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं, ज़्यादा डिटेल में जाने की कोशिश नहीं करूँगा, ऊपर ऊपर समझने की कोशिश करेंगे, ध्यान समझते हैं क्या हो रहा है। हमने बोला कि ये मेरी लोकल मशीन है, ठीक है, लोकल मतलब कंपनी वाइज लोकल नहीं, लोकल मतलब वही जिस लैपटॉप पे हम काम कर रहे हैं, ये मेरी लोकल मशीन है जहाँ से रिक्वेस्ट जनरेट हो रही है। हमने बोला कि फाइव फाइव जीरो जीरो पोर्ट पे चल रही थी और ये चली गई मेरे लीट कोड के सर्वर के ऊपर, ठीक है। और लीट कोड का सर्वर ने इस रिक्वेस्ट को ब्लॉक कर दिया कि भाई हम इसे फुलफिल नहीं करेंगे, कोर्स का कोई एरर आ रहा है, ठीक है। तो हमने क्या किया, हमने यहाँ से एक हैक निकाला कि अपन क्या करेंगे, अभी जस्ट इसको रन कराने के लिए हमने एक हैक निकाला कि इसको ऐसा करते हैं, यहाँ पे एक डेमो सर्वर, एक प्रॉक्सी सर्वर यहाँ पर ले लेंगे और उस प्रॉक्सी सर्वर इस रिक्वेस्ट को भेज दिया। अब ये प्रॉक्सी सर्वर जो है यहाँ से इस रिक्वेस्ट को आगे भेज देगा और लीट कोड इस रिक्वेस्ट को फुलफिल कर देगा। तो एक डेमो प्रॉक्सी सर्वर फटाफट सेटअप कर लेते हैं और उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। आ, क्या किया जाए, क्या किया जाए। तो हमें एक प्रॉक्सी यूआरएल यहाँ पर क्रिएट करना पड़ेगा। वो प्रॉक्सी यूआरएल हमें कोर्स के एक डेमो सर्वर पर लेके जाएगा। लेट से मैंने बोला कोर्स एनीवेयर डेमो सर्वर, ऐसा करके कुछ सर्च करते हैं, कुछ ना कुछ तो आ ही जाएगा। आई थिंक ढूंढेंगे तो मिल जाएगा अभी यहाँ पे फटाफट। ये लग रहा है मुझे तो, ये रहा, ठीक है। तो आई थिंक ये चल जाना चाहिए। ध्यान से अगर तुम चाहो तो इसको पढ़ भी सकते हो, बढ़िया आंसर तुम्हें मिल जाएगा। इसको हमने रन किया यहाँ पे और यहाँ पे ये आ रहा है, ठीक है, बढ़िया। तो यहाँ पर फटाफट से मुझे क्या करना पड़ेगा, अब तुम एग्जैक्ट चेंज देखना, चेंज मुझे क्या करना है। सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक प्रॉक्सी यूआरएल बना लिया, प्रॉक्सी यूआरएल। अगेन अगर वो एपीआई चल जाती पुरानी वाली तो ये मेहनत करनी ही नहीं पड़ती हमें, बट चलो ठीक है, कोई बात नहीं। तो प्रॉक्सी यूआरएल आपने यहाँ पर क्रिएट कर लिया और आपने यहाँ पर इसका यूआरएल इंसर्ट कर दिया कि भाई ये मेरा प्रॉक्सी यूआरएल है, ठीक है। तो ये आपने प्रॉक्सी यूआरएल यहाँ पर बना लिया। और एक चीज़ और आपको करनी पड़ेगी, जो फेच एपीआई है वहाँ पे आपने इसको कॉन्कैटिनेट कर दिया कि भाई इसको इसमें कॉन्कैटिनेट कर देना। अब ध्यान से ऑब्जर्व करोगे तो आपका जो ओवरऑल यूआरएल बन रहा है वो क्या बन रहा है, वो बन रहा है यहाँ से लेके यहाँ तक, और उसी के बाद ये शुरू हो जाएगा। तो आपका मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कॉन्कैटिनेटेड यूआरएल, स्पेलिंग गलत है बट ठीक कर सकते हो तुम, मुझे पता है। तुमने यहाँ पर इसे कर लिया और यहाँ पर इसे कर दिया। तो ये जो ओवरऑल यूआरएल तुम्हारा बन रहा है ये कॉन्कैटिनेटेड यूआरएल है। हो क्या रहा है कि ये पूरा का पूरा यूआरएल जाएगा तुम्हारे डेमो सर्वर पर। डेमो सर्वर जो है वो इतने पार्ट को हटा लेगा, इतने पार्ट को हटा लेगा और बाकी बचा हुआ जो है ये आपका आगे सेंड हो जाएगा, इसके ऊपर रिक्वेस्ट आपकी चली जाएगी। तो इस प्रकार से आपका प्रॉक्सी वाली गेम, डेमो सर्वर वाली गेम चल रही होती है, ठीक है। तो हमने यहाँ पर लॉजिक में क्या किया, प्रॉक्सी यूआरएल सेटअप कर दिया ताकि कोर्स वाली चीज़ जो है इसका रिमूव करवा पाएँ, और ये फेच कॉल में प्रॉक्सी को टारगेट के साथ प्लस कर दिया। हमने यहाँ बोल दिया, रिक्वेस्ट कर दिया हमने टेम्प्रेरी एक्सेस, उसने बोला ठीक है आपका डेमो सर्वर सेटअप हो गया है। अब मैं एक बार हिट मार के देखता हूँ कि क्या चलेगा क्या नहीं चलेगा, और अगर चलेगा तो पता लग जाएगा। सर्च किया और बहुत बढ़िया, तो जो लॉगिंग डेटा करके हमने लगाया था वो डेटा हमारे पास आ चुका है। लीट कोड की एपीआई से रिस्पॉन्स हमने सक्सेसफुली जनरेट कर लिया है, बहुत बढ़िया। तो देखें जरा क्या रिस्पॉन्स आ रहा है। डेटा ये आ रहा है, ऑल क्वेश्चंस काउंट आ गया जी, ऑल इतने हैं, ईजी 820 हैं, मीडियम 1711 हैं, हार्ड 732 हैं, ठीक है जी, सब कुछ यहाँ पर डेटा आ गया है। और मैच्ड यूज़र, अब यूज़र के स्टार्ट क्या चल रहे हैं, यूज़र के स्टार्ट यहाँ से उठा लेंगे कि ईजी के बहत्तर कर रखे हैं, मीडियम के निन्यानवे कर रखे हैं, हार्ड के बत्तीस कर रखे हैं। तो यहाँ से सारा डेटा तुम उठा सकते हो, यहाँ से सारा डेटा तुम उठा के अपडेट कर दोगे अपने यूआई के ऊपर, खत्म, ठीक है। टोटल सबमिशंस, इस प्रकार से आपका पूरा का पूरा डेटा आ रहा है। तो ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर आपने ये पूरी की पूरी गेम सेटअप कर ली है। तो इस प्रकार से हमने ये एपीआई कॉल सक्सेसफुली कर ली है। यहाँ से यहाँ तक हमारा डेटा भी बिल्कुल सही आ रहा है, डेटा हमने लॉग भी करवा दिया है, ठीक है। अब इसके बाद क्या करना चाहते हैं, डेटा मेरा पूरा का पूरा मेरे पास आ चुका है। अब मैं क्या करना चाहता हूँ, इस डेटा को पॉपुलेट करवाना चाहता हूँ। इस डेटा को कहाँ पर पॉपुलेट करवाना चाहते हो, इस डेटा को मैं यूआई पर पॉपुलेट करवाना चाहता हूँ। तो यूआई पर पॉपुलेट करवाने के लिए मैंने क्या कर दिया, मैंने इस डेटा को सेंड कर दिया। कहाँ पे, मैंने इस डेटा को सेंड कर दिया। एक और फंक्शन क्रिएट कर देते हैं। तो मैंने बोला डिस्प्ले यूजर डेटा और इसके अंदर मैंने ये डेटा पास कर दिया। तो ये फंक्शन मुझे क्रिएट करना पड़ेगा डिस्प्ले यूजर डेटा वाला, और उसके बाद मैं इस डेटा को जो भी मेरा यहाँ पर आया है अपन शो करवा पाएंगे यूआई पे। तो हमने एक फंक्शन क्रिएट कर लिया डिस्प्ले यूजर डेटा, जहाँ पर डेटा मेरे पास आ रहा है और यहाँ से हम आगे बढ़ सकते हैं। तो कहाँ कहाँ डेटा दिखाना चाहते हैं, इन तीनों सर्कल्स के अंदर दिखाना चाहता हूँ मैं कि टोटल ईजी कितने सॉल्व किए हैं, कितने टोटल हैं, मीडियम कितने सॉल्व किए हैं, कितने टोटल हैं, हार्ड कितने सॉल्व किए हैं, कितने टोटल हैं। तो पहले डेटा फेच करना पड़ेगा। जो डेटा यहाँ पर पूरा का पूरा मेरे पास ऑब्जेक्ट आ रहा है ना भाई, इसको फेच करना पड़ेगा। तो मैंने कहा अभी के लिए क्या करते हैं, पहले डेटा देख लेता हूँ कि कौन कौन से एड्रेस पर है, अकॉर्डिंगली तभी तो फेच कर पाऊंगा। तो मैं फिर से एक बार यहाँ इंस्पेक्ट में गया, मैं फिर से एक बार यहाँ पे गया, मैंने बोला कि लक्ष्य के ट्वेल्व, और यहाँ मैं चला गया कंसोल के अंदर और सर्च कर दिया मैंने, और डेटा आ रहा है क्या, बिल्कुल आ गया, वेरी गुड। नेटवर्क में जाते हैं एक बार, नेटवर्क में चलते हैं। यहाँ पर ये रही मेरी फेच की कॉल, ये रहा मेरा रिस्पॉन्स, और बढ़िया रिस्पॉन्स आ रहा है एकदम। हमने इसको कॉपी कर लिया। एक और हमने यहाँ पे वेबसाइट खोली, जेसॉन फॉर्मेटर, जेसॉन फॉर्मेटर को हमने फटाफट से ओपन कर लिया, इसके अंदर हमने डेटा को फीड कर दिया और प्रोसेस कर दिया। सुंदर दिखेगा थोड़ा सा, और कुछ नहीं है, ठीक है। तो ये पूरा डेटा मेरे पास आ रहा है, ये पूरा डेटा मेरे पास आ रहा है भाई, ठीक है। ये पूरा का पूरा डेटा जो है अपने पास आ रहा है, इसमें से हमें सारी की सारी चीज़ें निकालनी पड़ेंगी। तो all question count, difficulty all three two six three, easy medium hard. So let's say यहाँ पर मैं हर एक चीज़ निकालना चाहता हूँ, यहाँ पर मैं एक हर एक चीज़ निकालना चाहता हूँ। तो हमने यहाँ पर निकाल दिया कि const total hard questions will be equal to total hard कहाँ से कहाँ तक आ रहे हैं, आप अपने जो यहाँ पर डेटा आया है, ठीक है, इसका नाम क्या करूँ, इसका नाम चेंज करना पड़ेगा तो कन्फ्यूजन हो जाएगी दोस्त। इसको मैंने बोला पास्ड डेटा, अब ठीक है, pass data pass data pass data pass data. तो पास डेटा के अंदर आप गए, उसके बाद कहाँ गए, उसके बाद ये वाले डेटा के अंदर गए डॉट डेटा, उसके बाद कहाँ गए, उसके बाद आप गए ऑल क्वेश्चंस काउंट के अंदर, इसके अंदर, तो मैं इसके अंदर चला गया और ऑल क्वेश्चंस काउंट के अंदर आपने देखा कि जो एक एरे है, ठीक है, इस एरे में सेकंड इंडेक्स पर आपको इजी का आंसर मिल रहा है, थर्ड इंडेक्स पे मीडियम मिल रहा है और फोर्थ इंडेक्स पे आपको हार्ड मिल रहा है, ठीक है। तो मैंने बोला टोटल क्वेश्चन निकाल लेते हैं पहले। टोटल क्वेश्चन आपने निकाले तो ज़ीरो इंडेक्स पर आपने निकाल दिया कितना काउंट है। चलो तो ये आपका पहला निकल गया, टोटल क्वेश्चन आपने यहाँ से कैलकुलेट कर लिए। और क्या निकाल सकते हैं यहाँ पे, मैं निकाल सकता था कि टोटल इजी क्वेश्चन कितने हैं, ठीक है, टोटल मीडियम कितने क्वेश्चन हैं, टोटल हार्ड कितने क्वेश्चन हैं। मैंने बोला कि वन इंडेक्स पर इजी पड़ा हुआ है, टू इंडेक्स पर मीडियम पड़ा हुआ है, हार्ड तीन इंडेक्स पर पड़ा हुआ है, ठीक है। तो टोटल क्वेश्चन कितने हैं वो मैंने यहाँ से निकाल लिए, ठीक है। अब कितने मैंने सॉल्व किए हैं ये भी देखना पड़ेगा भाई, है ना। तो डेटा के अंदर जाके मैच्ड यूजर के अंदर जाऊंगा, चलो ठीक है, कॉन्स्ट माई या फिर solved, solved total question will be equal to, तो हम डेटा के अंदर गए, डेटा के अंदर जाने के बाद हम मैच्ड यूजर के अंदर जाएंगे, चलो आओ चलें, तो passed data dot data dot matched user dot, इसके अंदर हम गए सबमिट स्टार्ट्स में, submit stats dot A C submission num का ये एरे है। इस एरे में जो सबसे पहले जीरो इंडेक्स पे आपके पास सारा डेटा पड़ा हुआ है, इसके जीरो इंडेक्स पे आपने काउंट निकाल लिया, इतने आपके टोटल क्वेश्चन जो आपने सॉल्व किए हुए हैं, ठीक है जी। चलो तो ये आपके आगे टोटल क्वेश्चन, ऐसे ही आप बाकी भी निकाल सकते हैं। टोटल आपने निकाल लिए, इजी क्वेश्चन कितने किए हैं, टोटल आपके मीडियम क्वेश्चन कितने हुए हैं और टोटल आपके हार्ड क्वेश्चन कितने हुए हैं, ये सब आपने यहाँ पर फेच कर लिया। वन इंडेक्स पे आपको इजी का आंसर मिल रहा है, टू इंडेक्स पर मीडियम का और थ्री इंडेक्स पर हार्ड का। तो यहाँ से आपने निकाल लिया टोटल क्वेश्चन कितने हैं और सॉल्व्ड क्वेश्चन कितने हैं, अकॉर्डिंगली आपने यहाँ पे आ, इनका इनका यूज़ करके आप परसेंटेज निकाल सकते हैं। और परसेंटेज का यूज़ करके आप वो जो आपका ग्रीन कलर का जो सर्कल बन रहा था ना, उन्हें पॉपुलेट करवा सकते हैं। मेरे पास पूरा डेटा आ चुका है टोटल क्वेश्चंस का भी और सॉल्व्ड क्वेश्चंस का भी, तो यहाँ पर अपन फटाफट से निकाल सकते हैं डेटा। चलो ठीक है जी, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। तो किस प्रकार किया जाए, किस प्रकार किया जाए, ठीक है। तो इतना हम निकाल चुके हैं और प्रोग्रेस अपडेट करने का लेट से मैं कोई फंक्शन बना लेता हूँ जो इन सर्कल में अपडेट होने वाली है। तो मैंने यहाँ पर एक फंक्शन क्रिएट कर लिया कि फंक्शन अपडेट।
प्रोग्रेस, और इस प्रोग्रेस के अंदर मुझे क्या क्या पास करना पड़ेगा, मुझे बताना पड़ेगा कि टोटल कितने क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हो और टोटल क्वेश्चन कितने हैं, किस लेबल के अंदर तुम्हें चेंज करना है और किस सर्कल के अंदर तुम्हें चेंज करना है, ये सारी चीज़ तुमने यहाँ पास कर दी, ठीक है। तो मैंने सबसे पहले बोला ईजी वाले में चेंज करते हैं। तो ईजी वाले में चेंज करने के लिए हमने कॉल लगाई कि अपडेट प्रोग्रेस, और जो तुम्हारा ईजी वाला सर्कल है उसमें चेंज करना है तो पहले तो मुझे सॉल्व पास करना है। तो सॉल्व्ड ईजी वाले क्वेश्चन पास कर दिए, फिर टोटल ईजी वाले क्वेश्चन पास कर दिए, फिर ईजी वाला लेबल पास कर दिया और ईजी वाला सर्कल पास कर दिया। तो आई थिंक इसके द्वारा हम सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। ऐसे मैंने ईजी की प्रोग्रेस अपडेट कर दी, ऐसे मीडियम की प्रोग्रेस अपडेट कर दी, ऐसे ही हमने हार्ड की प्रोग्रेस अपडेट कर दी, ठीक है। ये कर देता हूँ, टाइम वेस्ट नहीं करता, ठीक है। तो तीनों फंक्शन हमने यहाँ पे अपडेट कर दिए हैं और अपने यहाँ बस मेन लॉजिक लिखना है, ठीक है। लॉजिक सिंपल है कि हमने यहाँ पर स्टाइल CSS के अंदर ये CSS वेरिएबल बना रखा है, ठीक, कस्टम वेरिएबल क्रिएट किया हुआ है। इसके अंदर इसको अपने को इसकी वैल्यू चेंज करनी है और कुछ भी नहीं करना, तो अपन कर लेंगे javascript का यूज़ करके। सबसे पहले अपन वो परसेंटेज कैलकुलेट करके लाते हैं कि टोटल परसेंटेज निकल कितनी रही है, ठीक है। तो हमने बोला const progress degree will be equal to आपका सॉल्व्ड बाय टोटल स्टार हंड्रेड, ठीक है जी। तो यहाँ पर हमने ये परसेंटेज कैलकुलेट कर ली है। अब हमने क्या बोला कि अपने को ये परसेंटेज जो है वो अपडेट करनी पड़ेगी, तो इसको फटाफट से अपडेट कर देते हैं। तो हमने बोला कि आपका जो भी ये सर्कल है, जो भी आपका इनपुट में आया है, इस सर्कल के स्टाइल में चलो और स्टाइल में चल के इसकी प्रॉपर्टी में चलो और स्टाइल में चल के इसकी प्रॉपर्टी में चलो और प्रॉपर्टी में आप मार्क कर देना किस किसके लिए क्या वैल्यू आप रखना चाहते हैं। तो मैंने बोला कि हमने क्या रखा है इसका नाम, ये रहा जी नाम, इसे कर लिया हमने कॉपी और यहाँ पर हमने बोला ये, और इसकी वैल्यू क्या रखना चाहते हैं आप, तो मैंने बोला वैल्यू के लिए हमने कह दिया कि प्रोग्रेस डिग्री और एक परसेंटेज का साइन चाहिए अपने को, बढ़िया। तो ये आपकी प्रॉपर्टी यहाँ पर सेट हो जाएगी और सेट होने के बाद हमें क्या चाहिए, इससे आपका पूरा का पूरा वो सर्कल में सेटअप हो जाएगा कि जो भी जितना भी परसेंटेज आपको दिखाना है, और साथ में आपको यहाँ पे ये भी दिखाना था कितने क्वेश्चन बाय कितने क्वेश्चन टोटल है यहाँ पे। तो वो आपने इस लेबल के अंदर मार्क कर दिया कि भाई लेबल के अंदर मैं जाऊँगा और लेबल का टेक्स्ट कंटेंट में सेट कर दूंगा, और टेक्स्ट कंटेंट क्या सेट करूँगा, अपन ये सेट कर देंगे सॉल्व बाय टोटल, कितने क्वेश्चन बन रहे हैं। तो यहाँ मैंने बोल दिया सॉल्व्ड डिवाइडेड बाय टोटल, बढ़िया। तो इससे यहाँ पर तुम्हारे रिटर्न में आ जाएगा कितने भाई कितने क्वेश्चन तुम्हारे हो चुके हैं। तो लेट्स से यहाँ पे ट्राई करता हूँ चला के, लक्ष्य के के ट्वेल्व सर्च किया और बढ़िया, तो यहाँ पे पूरा आ रहा है साठ बाई आठ सौ बीस, दो सौ अठारह बाई सत्रह सौ ग्यारह, thirty nine by seven thirty two. तो ये तो अपडेट हो रहा है, बट अगेन दिखने में सुंदर नहीं लग रहा, उसको ठीक करना पड़ेगा अपने को। आ, वो थोड़ा CSS की प्रॉपर्टीज़ में दोबारा जाना पड़ेगा।
हमने कहा कि सर्कल के अंदर जाके सेंटर लाइन कर दो, प्रोग्रेस आइटम, प्रोग्रेस आइटम पकड़ लेते हैं एक बार, इजी प्रोग्रेस। कहीं पर कुछ गड़बड़ कर दी क्या मैंने? सर्कल यहाँ मार्क कर दिया मैंने, सर्कल यहाँ पे इजी प्रोग्रेस के साथ लिख दिया मैंने, ठीक है। और यहाँ पर भी इजी प्रोग्रेस के साथ ही होना चाहिए ना, और यहाँ पर भी इजी प्रोग्रेस के साथ ही होना चाहिए। एक बार मैंने रन किया इसको दोबारा, लक्ष्य के ट्वेल्व सर्च, आई थिंक बढ़िया चल रहा है। अब इन दोनों चीज़ों को मुझे नीचे एक के नीचे एक रखना है। लेट्स से यहाँ पे इजी लिखा हुआ है तो मैंने इसको चेंज कर लिया, मैंने बोला पैराग्राफ इजी, ठीक है। ऐसे ही मैंने यहाँ पे इसे कॉपी कर दिया, कॉपी पेस्ट पेस्ट, यहाँ लिख दिया मीडियम और यहाँ लिख दिया हार्ड। एक बार दोबारा ट्राई करते हैं रन करके कैसा चल रहा है। रन किया, ठीक है। मैं चाहता हूँ दोनों एक के नीचे एक आए, तो जो तुम्हारा ये मीडियम प्रोग्रेस सर्कल के अंदर ही मार्क कर देता हूँ ना भाई, इसको मैं सर्कल के अंदर इसको फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम कर देता हूँ। तो यहाँ पर अपन ने पकड़ा इसको, हमने बोला कि फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम एक के नीचे एक आ जाने चाहिए, आ गए, बहुत बढ़िया। आई थिंक बढ़िया लग रहा है, आई थिंक सुंदर भी लग रहा है। देख पा रहे हैं हम ईजी कितने हुए हैं, मीडियम कितने हुए हैं, हार्ड कितने हुए हैं, बढ़िया। और क्या कर सकते हैं, और क्या कर सकते हैं, और सोचते हैं क्या किया जा सकता है। अभी तो हमने इतना पार्ट बोला था कि हम ये सर्कल पॉपुलेट करवा देंगे, करा दिया हमने। और क्या कर सकते हैं, और हम कर सकते हैं जो कार्ड्स की हमने बात की थी, देखते हैं और क्या क्या डेटा हमारे पास अवेलेबल है। कार्ड्स की क्या बात की है हमने, टोटल सबमिशन नंबर, सबमिशन ये नौ सौ पैंसठ, एक सौ छब्बीस, सिक्स सिक्सटी एट। लेट से मैं कुछ कार्ड दिखाना चाहता हूँ, ठीक है, और वो कार्ड मैं डायनामिकली पॉपुलेट करना चाहता हूँ, ठीक है। तो हमने क्या किया, अपन यहाँ पे भी डायनामिकली पॉपुलेट करना है, कोड आपको लिख के दिखाते हैं इन सबमिशन के लिए। मैं बस ये दिखाना चाहता हूँ कि टोटल कितने सबमिशन इस व्यक्ति के हुए हैं, ईजी के, टोटल के, मीडियम के और हार्ड के, वो कार्ड के फॉर्मेट में दिखाना चाहता हूँ लेट से मैं, ठीक है। अगेन तुम और भी एपीआईज का यूज़ कर सकते हो और यहाँ पे क्वेरी के अंदर चीज़ें ऐड कर सकते हो और डेटा जो भी तुम लेके आना चाहो और अकॉर्डिंगली तुम यहाँ पॉपुलेट करवा देना, कोई भी इशू नहीं है, ठीक है। चलो तो अपन फटाफट से यहाँ पे कार्ड डेटा क्रिएट करते हैं। मैंने बोला कार्ड का डेटा फटाफट क्रिएट कर लेते हैं। आ, तो कार्ड का डेटा लेट से मैंने एक एरे ले लिया, ठीक है। अब मैंने बोला कि एरे के अंदर अपन डेटा क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो अपन एरे के अंदर ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं। मैंने बोला कि लेबल यहाँ मैं अपना सेटअप कर दूंगा कि मैंने बोला टोटल सबमिशंस या फिर ओवरऑल सबमिशन लिख देता हूँ इसको मैं।
ओवरऑल सबमिशंस, ये मेरा लेबल हो गया। और इसकी वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे, वैल्यू के लिए मैं पाथ यहाँ से ढूंढ लेता हूँ फटाफट। तो मुझे कहाँ जाना पड़ेगा, मुझे टोटल सबमिशन नम में जाना पड़ेगा। और टोटल सबमिशन नम मुझे कहाँ मिलेगा, ये मुझे सबमिट स्टार्ट्स में मिलेगा। तो पाथ मेरा निकल के आ रहा है यहाँ से यहाँ तक का, कॉपी कर लिया मैंने। मैंने बोला यहाँ से यहाँ तक जाओ, सबमिट स्टार्ट्स के बाद तुम्हें जाना है टोटल सबमिशन नम पे। तो टोटल सबमिशन नम, और यहाँ पे आपने बोला ज़ीरो इंडेक्स पे, ज़ीरो इंडेक्स पे जो भी वैल्यू है, क्या वैल्यू है ज़ीरो इंडेक्स पे, एक ऑब्जेक्ट पड़ा है ज़ीरो इंडेक्स के ऊपर, जिसमें मैं किसमें इंटरेस्टेड हूँ, मैं किसमें इंटरेस्टेड हूँ, डिफिकल्टी ऑल है, काउंट 328 है, सबमिशंस 965 है। लेट्स से मैं सबमिशंस में इंटरेस्टेड हूँ, तो मैंने यहाँ पे सबमिशंस प्रिंट कर दिया, ठीक है। अगेन uh, अपन चाहें तो सीधा इसी ऑब्जेक्ट को पूरा का पूरा उठा सकते हैं, टोटल सबमिशन नम को, और यूज़ कर सकते हैं, बट ठीक है अपन यूज़ नहीं कर रहे, अपन यहाँ पे वन बाय वन क्रिएट कर रहे हैं वैल्यू और अपन आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ये एक ऑब्जेक्ट मैंने क्रिएट कर लिया है यहाँ पे, ये एक ऑब्जेक्ट हमने फटाफट से यहाँ पर क्रिएट कर लिया है, और ऐसे ही अपन बाकी ऑब्जेक्ट भी क्रिएट कर लेते हैं। तो हमने बोला ओवरऑल ईजी सबमिशंस, और यहाँ मैंने बोल दिया overall medium submissions, overall hard submissions, यहाँ मैंने बोल दिया कि वन, टू और थ्री इंडेक्स। बढ़िया। तो ये मेरा कार्ड का डेटा पूरा का पूरा प्रिपेयर हो गया है। अगेन मैं फिर से चाहता हूँ एक बार चेक कर लूँ आगे लॉजिक लिखने से पहले कि कार्ड के डेटा के अंदर क्या आया है। तो मैंने बोला कार्ड का डेटा, कार्ड डेटा, चलो चेक करते हैं एक बार आंसर में क्या निकल के आ रहा है। हमने इसको इंस्पेक्ट कर लिया, हम आगे कंसोल के ऊपर हमने इसको रन किया, लक्ष्य के ट्वेल्व के लिए सर्च किया, क्या कार्ड का डेटा हमारे पास आ रहा है, बहुत बढ़िया। तो ये कार्ड का डेटा पूरा आ गया कि भाई ओवरऑल सबमिशन इतने आ रहे हैं, ईजी सबमिशन इतने आ रहे हैं, मीडियम सबमिशन इतने आ रहे हैं, हार्ड सबमिशन इतने आ रहे हैं, ठीक है। अब इस डेटा को पूरा मुझे पूरा पूरा पॉपुलेट करना है यूआई पे, और इनका मैं कार्ड क्रिएट करना चाहता हूँ। तो मैंने कहा ठीक है, कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, अभी कोड कर लेते हैं अपन, मैप फंक्शन का यूज़ कर लेंगे, अकॉर्डिंगली अपन कार्ड क्रिएट कर लेंगे, ठीक है। चलो आ जाओ। तो सबसे पहले मैं देखना होगा कि कार्ड पॉपुलेट कहाँ पे होने वाले हैं। तो हम यहाँ पे गए, हमने बोला सारे के सारे कार्ड आपके इस वाले स्टैट्स कार्ड्स के अंदर आने वाले हैं, और यहाँ पे जाओगे तो स्टैट्स कार्ड के लिए आपने कार्ड स्टैट्स कंटेनर नाम का एलिमेंट वेरिएबल रखा हुआ है। तो आपने सिंपल सी बात बोली कि मैं इसमें जाऊंगा और मैं इसके अंदर कुछ इनर HTML ऐड करने वाला हूँ। इनर HTML ऐड कर दी, inner HTML will be equal to जो भी आपका कार्ड का डेटा है, अगेन कार्ड एक नहीं है मल्टीपल है, कार्ड्स का डेटा बोल दो। तो जो भी आपका कार्ड्स का डेटा है उसके ऊपर आपने एक मैप फंक्शन लगाया, और मैप फंक्शन के अंदर आपने क्या बोला कि मैं किसी एक पर्टिकुलर डेटा को पकड़ूंगा और उसके लिए मैं क्या करने वाला हूँ, एक पर्टिकुलर डेटा के लिए अपन को HTML रिटर्न करने वाले हैं, ठीक है। तो मैं किसी एक पर्टिकुलर डेटा को पकड़ूंगा, एक एक डेटा को वन बाय वन पकड़ते जाएंगे और उसको पकड़ने के बाद अपन उसके लिए कुछ HTML जनरेट कर देंगे। तो हमने यहाँ बोला कि हम क्या रिटर्न करने वाले हैं, यहाँ हम रिटर्न करने वाले हैं आ, हमने कहा कि क्या रिटर्न करेंगे आप, जो हमने कहा कि हम एक डिव रिटर्न करने वाले हैं और डिव के अंदर हम क्लास लेट से इसकी रख देंगे कार्ड नाम की, ये इसकी क्लास का नाम हो गया। और यहाँ पर अपन एक हेडिंग डालना चाहते हैं, लेट से मैंने एच थ्री ले लिया। हेडिंग के अंदर हमने क्या रख दिया, हेडिंग के अंदर हम वैल्यू रख देंगे, जो भी वैल्यू हमने भी कैलकुलेट की थी किसकी, लेबल की। और हेडिंग के बाद लेट से मैं एक पैराग्राफ रखना चाहता हूँ और यहाँ भी हम एक वैल्यू डाल देंगे किसकी, जो हमने यहाँ पर भी क्रिएट की, एक लेबल क्रिएट किया ना यहाँ पे, और साथ में एक वैल्यू क्रिएट की है, तो वही वैल्यू हमने यहाँ पर रख दी भाई, ठीक है। तो ये आपका कार्ड इस प्रकार दिखेगा, एक डिव, डिव के अंदर एक हेडिंग और एक पैराग्राफ। आई थिंक बात बन जानी चाहिए। और चला के देखते हैं, चला के देखते हैं चलता है क्या नहीं चलता। तो हम यहाँ पे आए, हमने बोला लक्ष्य के ट्वेल्व, हमने सर्च कर दिया और no data found. No data found क्यों आ गया यार, ये तो सही चल रहा था अभी तक, अब क्या हो गया, नो डेटा फाउंड। एक बार लक्ष्य के ट्वेल्व सर्च करते हैं, कार्ड का डेटा तो आ रहा है, कार्ड का डेटा तो आ रहा है। तो कार्ड का डेटा जब यहाँ पे आ गया तो नो डेटा फाउंड क्यों हुआ, एरर आया मतलब है। तो यहाँ पे कहीं पे कुछ एरर आ रहा है कि कार्ड स्टार्ट्स कंटेनर, तो यहाँ पर जो एरर आ रहा है ना ब्रो, अपन ऐसा करते हैं, यहाँ पर नो डेटा फाउंड की जगह ना एरर जो आ रहा है उसे एग्जैक्टली प्रिंट कर देते हैं। तो एरर डॉट मैसेज, और यहाँ पे इसको फिर से एक बार इंसर्ट करते हैं, और क्या डेटा आ रहा है, एरर तो प्रिंट नहीं हो रहा भाई, लेबल इज़ नॉट डिफाइंड आ रहा है। अच्छा, लेबल इज़ नॉट डिफाइंड, कौन सा लेबल इज़ नॉट डिफाइंड भाई, चेक करते हैं। तो लेबल, लेबल की जगह यहाँ पर डेटा डॉट लेबल करना पड़ेगा यार, डेटा डॉट लेबल और यहाँ पर डेटा डॉट वैल्यू, ठीक है। आई थिंक अब हम रन कर सकते हैं। लक्ष्य के ट्वेल्व सर्च कर लिया एक बार हमने, बहुत बढ़िया आ रहा है, सही। तो ध्यान से ऑब्जर्व करो, ओवरऑल सबमिशन आ रहे हैं, ओवरऑल ईजी सबमिशन भी आ रहे हैं, मीडियम सबमिशन भी आ रहे हैं, हार्ड सबमिशन भी आ रहे हैं, ठीक है। तो एक बार अपन क्या कर सकते हैं, चीज़ें सही चल रही है, और ये कॉमा क्यों आ रहा है, कॉमा क्यों आ रहा है, कॉमा कॉमा कॉमा, या तो अपन इसको इस प्रकार कर लेते हैं, अपन ये हटा देते हैं और अपन ये भी हटा देते हैं। अब हम यहाँ पे गए, हमने बोला के ट्वेल्व, हमने बोला सर्च, सर्च क्यों नहीं हो रहा, कंसोल सिंटेक्स एरर, कहीं पे सिंटेक्स एरर कर दिया हमने, कहाँ पे सिंटेक्स एरर है भाई, लिख तो नहीं रहा एक भी सिंटैक्स एरर मुझे। आई थिंक इसको यहाँ पे इस प्रकार करना पड़ेगा। फिर से हम आए लक्ष्य के ट्वेल्व सर्च किया, बढ़िया, अभी भी ऐसे ही आ रहा है। तो थोड़ा सा थोड़ा सा कार्ड की CSS ऐड करने की कोशिश करते हैं। जो हमने कार्ड क्रिएट किया है, तो हमने कार्ड क्रिएट कर दिया है। कार्ड इस प्रकार से हमने बोला बीजी कलर जो है उसको अपन यहाँ पे डिफाइन कर देंगे कुछ अच्छा सुंदर सा। तो लेट्स से मैंने इसको एक रैंडम कलर दे दिया है, थोड़ा अच्छा कलर लेके जाते हैं। थोड़ा सा गंदा ही है वैसे ये भी, पर चलो कोई बात नहीं, ठीक है। तो मैंने सिंपल सी बात बोली, मैंने बोला कुछ पैडिंग यहाँ पर ऐड करनी पड़ेगी। मैंने बोला कि विड्थ ऐड कर लो पहले तो, लेट से ढाई सौ पिक्सल की मैंने विड्थ ले ली, ढाई सौ पिक्सल की तुम्हारी विड्थ रही रहेगी। और लेट से मैक्स विड्थ मैंने सेटअप कर दी है तुम्हारी दो सौ नब्बे पिक्सल की। और लेट से पैडिंग जो है मैंने ऐड कर दी है तुम्हारी बीस पिक्सल की। और लेट से बॉर्डर रेडियस जो है वो मैंने ऐड कर दिया तुम्हारी टेन पिक्सल की। और कार्ड्स किसके अंदर हैं? ये कार्ड्स हमारे हैं कार्ड के कंटेनर के अंदर, क्या नाम था उसका, स्टैट्स कार्ड। तो मैंने कहा इनको फ्लेक्स की तरह रखो और रैप ऑन कर देंगे इनके अंदर, ताकि ये एक लाइन के अंदर एटलीस्ट दो तो आ जाएं। तो यहाँ पे आए, हमने बोला डिस्प्ले हमने मार्क कर दिया फ्लेक्स, और हमने बोल दिया फ्लेक्स रैप जो है हमने उसको ऑन कर दिया है, फ्लेक्स रैप ऑन कर दिया है। हमने बोला कि गैप जो है वो भी मैंने ऑन कर दिया है, लेट से टेन पिक्सल का गैप मैं दे रहा हूँ। और विड्थ थोड़ी सी ज़्यादा चल रही है तो हमने लेट से इसको दो सौ बीस पिक्सल कर दिया। और अभी भी थोड़ी ज़्यादा लग रही है, लेट से मैंने कुछ एक मार्जिन भी ऐड कर दिया यहाँ पे, मार्जिन टॉप दो R E M, margin bottom दो आर ई एम। बढ़िया, लुक्स गुड। और क्या कर सकते हैं, आ, और क्या किया जा सकता है, और क्या कर सकते हैं? आई थिंक इतना काफ़ी है, थोड़ा सा इसे और कम कर सकते हैं, दो सौ दस करते हैं, दो सौ ही कर लेते हैं एक बार। दो सौ में हिट एंड ट्रायल करना पड़ेगा, यूआई में तो हिट एंड ट्रायल करना पड़ता है भाई, not a new thing. Font size थोड़ा कम कर सकते हैं इसके अंदर, वन आर ई एम। मैं क्या कर सकता हूँ, जो भी स्क्रिप्ट है वहाँ इस तरीके की जगह एच फोर का यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। अब वापस आता हूँ, एक बार सर्च करता हूँ, रन कर दिया, बढ़िया चल रहा है। कॉमाज आ रहे हैं, इसको ठीक करना पड़ेगा। हम गए यहाँ पे और मैंने सिंपल सी बात बोल दी कि यहाँ पर अपन ने इसको ज्वाइन कर दिया।
ठीक है, एक बार हमने यहाँ पर इसको सर्च कर दिया, dot join is not working, शायद हमने गलत लगा दिया है इसको, अब ठीक है। एक बार हमने फिर से इसको रन कर दिया, दिस इज़ वर्किंग फाइन, बढ़िया। अब थोड़ा सा और खेलना पड़ेगा इसके साथ, अभी कर देंगे इसको एच फोर हमने कर दिया है। एच फोर की कॉन्फ़िगरेशन एक बार ऐड कर लेते हैं, थोड़ा छोटा कर देते हैं इसको। आ, हमने कहा एच फोर और हमने आप फॉन्ट साइज 0.7 आर ई एम, बढ़िया। पैडिंग बहुत ज़्यादा है, पैडिंग कर दी टेन आर ई एम, बढ़िया। इसको हमने कर दिया 0.9 आर ई एम, दिखाई देना शुरू हो गया, वेरी गुड। हमने बोल दिया तुम वन आर ई एम ही आ जाओ, चल जाएगा, बहुत बढ़िया। और हमने कहा कि जो भी तुम्हारा ये डेटा है, जो भी तुम्हारा ये डेटा है, आ, क्या करना चाहते हैं हम इस डेटा के साथ, थोड़ा इसको बढ़ा के देखते हैं एक बार, आप थोड़ा सा ना इसको मैक्सिमाइज करके देख सकते हैं। मैक्सिमाइज करके देखा, हमने ऑब्जर्व किया कि ये फट रहा है, अपन को सारे के सारा कंटेंट जो है वो इवनली स्पेस चाहिए, तो हमने कहा कि सारे कार्ड इसके अंदर आ रहे हैं, तो इसको मैंने फ्लेक्स रैप कर दिया, जस्टिफाई कंटेंट को स्पेस इवनली कर दिया, स्पेस बिटवीन कर देते हैं, चलो स्पेस बिटवीन कर दिया। चेक करते हैं, I think it looks good. Evenly try करते हैं, इवनली अब ट्राई करते हैं, इसको यहाँ लेके आते हैं, बहुत बढ़िया। और इनके टेक्स्ट साइजेस थोड़े से आउट लग रहे हैं, उनको ठीक करना पड़ेगा, थोड़े से आउट लग रहे हैं, उनको ठीक करना पड़ेगा भाई। इसको हमने बोला कि ये बॉक्स साइजेस आउट लग रहे हैं, तो लेट्स से मैं इनकी एक मिनिमम विड्थ भी डिफाइन कर देता हूँ, मिनिमम हाइट भी डिफाइन कर देता हूँ। मिन हाइट लेट्स से मैंने बोल दिया 200 पिक्सल, तो क्या होगा, बहुत बढ़िया, 200 पिक्सल तो बहुत ज़्यादा है, मैंने बोल दिया दो R E M. Again hit and trial है भाई ये, इसमें ज़्यादा एफर्ट नहीं है, मतलब इसमें ज़्यादा एफर्ट है, बाकी चीज़ें ज़्यादा आसान होती है, ये थोड़ा ज़्यादा मुश्किल है। लेट्स से चार आर ई एम बोल दिया हमने इसको हिट एंड ट्रायल करके, तो इस प्रकार से पूरा का पूरा चल रहा है। थोड़ा सा और इसमें हिट एंड ट्रायल किया जा सकता है। हमने क्या कहा, इसको वापस से एक बार विड्थ को लेट से परसेंटेज टर्म में दे देते हैं। हमने बोला कि लेट से 40% मैं इसकी विड्थ लेना ही चाहता हूँ, शुरुआत में इतनी विड्थ अपन लेंगे ही लेंगे। अब ठीक लग रहा है, बढ़िया, और आई थिंक सही चल रहा है अब, ठीक है। तो अब लेट से मैं किसी का भी डेटा यहाँ पे फीड कर रहा हूँ और मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ, तो वो उसका डेटा सर्च करके फटाफट यहाँ पॉपुलेट कर देता है, ठीक है। जब ये सर्च कर रहा होता है, मैं लेट से चाहता हूँ कि ये जो डेटा है पुराने वाला ये हाइड हो जाए, तो वो भी एक बार देख लेते हैं। तो मैंने कहा कि जब मैं सर्च कर रहा हूँ, यानी जब मेरी ये पूरी की पूरी फेच कॉल जा रही है, आ, तब मैं चाहता हूँ कि जो मेरा कंटेनर है ना, जहाँ पर कार्ड्स दिखाए जा रहे हैं, जहाँ पर कार्ड दिखाए जा रहे हैं, या फिर पूरा वो जो डब्बा है जहाँ पर आपकी प्रोग्रेस और कार्ड दोनों दिखाए जा रहे हैं, जिसका नाम मैंने स्टैट्स कंटेनर रखा हुआ है। देखते हैं मैंने इसको फेच किया है कि नहीं किया। यहाँ पे स्टैट्स कंटेनर ये फेच किया स्टैट्स कंटेनर के नाम से। तो मैंने बोला कि मैं इसको हाइड करना चाहता हूँ, मैं इसको हाइड करना चाहता हूँ जब इसको फेच किया जा रहा हो। तो अपन ने क्या बोला कि this dot style dot set property, set property में मैंने बोल दिया डिस्प्ले और मैंने यहाँ बोल दिया हिडन। तो क्या इससे बात बन जाएगी? जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो हिडन होना चाहिए। तो हमने लक्ष्य किया, सर्च कर दिया, हिडन इज़ नॉट डिफाइंड। बढ़िया। तो हमने कहीं पे कोई गलती कर दी है, hidden is not defined, hidden जैसी कोई चीज़ नहीं है, ऐसा कुछ कहना चाह रहा है ये। तो अगेन किस प्रकार किया जाएगा ये सोचते हैं। तो इस प्रकार तो नहीं चल रहा है। एक और चीज़ कर सकते हैं हम, dot class list dot add, और मैंने यहाँ पे हिडन कर दिया। अब अब चलेगा। तो हम यहाँ पे गए, लक्ष्य के ट्वेल्व सर्च किया और लक्ष्य के ट्वेल्व फिर से सर्च किया, चल तो नहीं रहा, चल तो नहीं रहा। तो ये तुम्हारा होमवर्क है दोस्त, तुम मुझे ये बताओगे कि क्यों नहीं चल रहा, इसको मैं हाइड किस प्रकार से कर सकता हूँ। शुरुआत में तुम्हें इस लेसन के अंदर हमने होमवर्क दिया था, बट ठीक है, यहाँ पर तुमने बहुत सारी चीज़ें सीखी इस पर्टिकुलर लेक्चर के अंदर, किस प्रकार से तुम इस पूरे के पूरे कोड को बना पाए। अगेन सुंदर इसको और बना सकते हो, मुझे पता है तुम कि ये गंदे गंदे कलर जो मैंने यूज़ किए हैं तुम इनको और सुंदर कर सकते हो, वो तुम्हारे ऊपर है। बट अगेन जो मेन चीज़ है जो हम क्रिएट करना चाहते थे एट द एंड हमने वो कर ली है। यहाँ पर अगर ध्यान से ऑब्जर्व करोगे तो एक बेसिक स्ट्रक्चर हमने यहाँ पे ऐड किया कि एक कंटेनर के अंदर अपन एक हेडिंग देंगे लीट मैट्रिक, एक यूजर का पूरा पूरा कंटेनर होगा जहाँ पे उसके इनपुट फील्ड और बटन आ रहा होगा, एक स्टार्ट्स का पूरा कंटेनर होगा जहाँ पे उसके ईजी मीडियम हार्ड के तीन सर्कल जहाँ पे दिखाया जा रहा है प्रोग्रेस कितनी हो चुकी है, और यहाँ पे सारे सारे कार्ड्स। हम चाहते तो यहाँ पे डायरेक्टली कार्ड के HTML structure write down कर सकते थे, बट क्योंकि एक बार हमें डायनामिक का भी टेस्ट लेना था कैसे ऐड कर सकते हो, तो वो हमने जानबूझ के CSS कोड अपना JS कोड के द्वारा किया। Style dot C S S again ये तो इसमें क्या ही समझाऊँ मैं तुम्हें, ये तो ऑन द स्पॉट जब तुम कोड कर रहे होगे, क्रिएट कर रहे होगे, तो खुद ही बहुत सारी चीज़ें तुम अपने हिसाब से ऊपर नीचे चेंज कर सकते हो, हिट एंड ट्रायल कर सकते हो। अगेन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर क्या थी, कैसे तुम सर्कल के अंदर अपनी प्रोग्रेस को दिखाने वाला, तो उसके लिए हमने यहाँ पे ये कोनिक ग्रेडियंट का यूज़ कर लिया, जहाँ पे शुरुआत में हमारी जो प्रोग्रेस है उसको जीरो परसेंट से दर्शा दिया और अलग कलर से दर्शा दिया। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट पूरे लेक्चर के अंदर वो था हमारा स्क्रिप्ट डॉट जे एस, जहाँ पे हमने पूरे का पूरा लॉजिक राइट डाउन किया। हमने बोला कि हम पूरा का पूरा लॉजिक तब रन करना शुरू करेंगे जब हमारा पूरा डॉम कंटेंट लोड हो गया होगा। तो जब पूरा पूरा डॉम कंटेंट लोड हो गया तब तुम्हें ये फंक्शन मिलने वाला है। ठीक है, इस फंक्शन के अंदर तुम गए, तुमने यहाँ पे रन किया कि भाई जब मेरे सर्च बटन पे क्लिक होगा तब मैं ये कार्य करने वाला हूँ। तो क्या करने वाले हो, सबसे पहले तुमने यूजर नेम को फेच कर लिया यूजर नेम इनपुट वाली फील्ड से। ठीक है, तुमने वैलिडेट किया क्या ये यूजर नेम वैलिड है कि नहीं है, तो ये रहा तुम्हारा यूजर नेम वैलिडेट करने का फंक्शन। तुमने यहाँ वैलिडेट कर लिया कि एम्प्टी ना हो या फिर जो भी एक्सपेक्टेड रेगुलर एक्सप्रेशन है उससे मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा। अगर तुम्हारा वैलिड है यूजर नेम, तुम्हें ट्रू मिल गया, तो ट्रू वाले केस में तुम यूजर डिटेल फेच करने जा रहे हो। तो अब तुम यूजर डिटेल फेच करने चले गए। पहले हम कोई हिरोकू वाला यूआरएल यूज़ कर रहे थे जो कि हमारे आ, इन मित्र का था, ठीक है, जेरेमी भाई का, पर ये चला नहीं। आई थिंक इसमें कोई इशू है, फ्रंट एंड इन्होंने दिया हुआ है यहाँ पे।
फ्रंट एंड दिया हुआ है, वेब ऐप भी दिया हुआ है, very good. User name Lakshya K twelve, generate, देखते हैं इनके में क्या आता है। इनका, इनसे तो अच्छा ही है मेरा यूआई, ऐसी बात थोड़ी है। तो इसको हमने जनरेट करने की कोशिश करी और वेट ही कर रहे हैं, वेट ही कर रहे हैं। तो अगेन हमारा नहीं आ रहा, इनका कहाँ से आएगा, बैक एंड में एरर है इनके, चल नहीं रहा इनकी एपीआई बेसिकली। तो हमने क्या सोचा कि हमारे पास एक और सोल्यूशन था, तो यहाँ पर बताया था किसी बच्चे ने, योलो 59 भाई साहब ने, कि आप लीट कोड की ग्राफ क्यूएल वाली यूआरएल का यूज़ कर लो। तो हमने जब इसको थोड़ा रिसर्च किया, हमें पता लगा कि जब मुझे ग्राफ क्यूएल की यूआरएल को यूज़ करना है, साथ में मुझे एक क्वेरी देनी पड़ेगी। तो एक क्वेरी हमने क्रिएट कर ली इस पर्टिकुलर यूज़र नेम के लिए। बाकी सारी चीज़ें सेम है, क्योंकि एक पोस्ट रिक्वेस्ट है तो मुझे फेच के साथ में एक ऑप्शंस का ऑब्जेक्ट भेजना भेजना पड़ेगा। तो ऑप्शंस का रिक्वेस्ट मैंने क्रिएट कर लिया कि भाई पोस्ट है, हेडर हमने यहाँ पर क्रिएट कर लिया है, बॉडी के अंदर हमने अपनी क्वेरी को पास कर दिया है। रीडायरेक्ट फॉलो करना चाहो कर लो, नहीं करना चाहो तो एक बार देख लेते हैं इसके बिना चलेगा कि नहीं चलेगा, अभी चेक कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे आए लक्ष्य के ट्वेल्व, सर्च कर लिया इसको हमने और डेटा आ रहा है बढ़िया, ठीक है। तो अगेन और मिनिमल कर दिया हमने इसको। इस प्रकार से तुमने अपनी ग्राफ क्यूएल की रिक्वेस्ट मारी इस पर्टिकुलर यूआरएल पे, जो कि नहीं चली, आपका कोर्स का एक एरर आ गया था। अगेन आपका डायरेक्टली इस लोकल होस्ट से रिक्वेस्ट जा रही है आपके लीट कोड सर्वर पे, वो फुलफिल नहीं कर रहा, नॉर्मल एरर है, आता है majority of the times. Again Postman से हिट मारते सीधा, पोस्टमैन के बारे में बात क्यों कर रहा हूँ मैं, बैक बैक एंड जब हम पढ़ रहे होंगे इसी कोर्स के अंदर तब हम बात करेंगे पोस्टमैन क्या होता है, कैसे यूज़ कर सकते हैं। वैसे हमें ये भी पढ़ना नहीं चाहिए था, बट ठीक है, क्योंकि हमें आज रन करके देखना था, इसको खा लिया तो मैं भेजता नहीं, इसलिए हमने ये रन करके देख लिया। हमने एक और डेमो सर्वर का यूज़ किया, तो डेमो सर्वर का हमारे पास लिंक प्रॉक्सी यूआरएल में हमें मिल गया। उस प्रॉक्सी यूआरएल को मैंने टारगेट यूआरएल के साथ मर्ज करके अपनी फेच एपीआई में भेज दिया। तो पहले जो रिक्वेस्ट गई वो इन दोनों यूआरएल के कॉम्बिनेशन के साथ डेमो सर्वर पे गई, फिर डेमो सर्वर ने इस पर्टिकुलर यूआरएल पे कॉल लगा के आंसर लेके आया वो, ठीक है। तो मेरा रिस्पॉन्स यहाँ पर पूरा का पूरा आ चुका है। उस रिस्पॉन्स को मैंने पार्स करके यहाँ प्रिंट करके भी देख लिया, पूरा बिल्कुल सही चल रहा है, ठीक है। अगेन बहुत सारी चीज़ें अलग अलग क्वेरी यहाँ पर बनाई जा सकती है, तुम्हारी मर्जी, तुम कौन सी क्वेरी बनाना चाहते हो, कैसे अपने आउटपुट को लेना चाहते हो, तुम्हारी मर्जी है, ठीक है। बहुत बढ़िया, हमने इस प्रकार से क्वेरी क्रिएट करी है, तुम कुछ और करना चाहो कुछ और कर सकते हो, कोई भी इशू नहीं है। अब जो भी डेटा आया उस डेटा के अकॉर्डिंगली मुझे अपने यूआई पर चीज़ें पॉपुलेट करनी थी, तो मैंने क्या बोला, डिस्प्ले यूजर डेटा नाम से एक फंक्शन बनाया जिसको जिसके अंदर मैंने पास डेटा इंसर्ट किया और मैं यूजर डेटा इसके द्वारा पॉपुलेट कर दूंगा। अगर एरर आया होता तो मैंने यहाँ पे एरर मैसेज इस प्रकार से कर दिया। अगेन मुझे ऐसे करना नहीं चाहिए, no data found was good, but ठीक है, तुम हटाना चाहो हटा सकते हो, कोई इशू नहीं है। अब फाइनली मैंने क्या किया, शुरुआत में जो मैंने बटन को सर्चिंग पे लगाया था और बटन के डिसेबल को ट्रू किया तो उसको वापस पहले जैसा कर दिया कि बटन को वापस सर्च बना दिया और डिसेबल को वापस फॉल्स कर दिया। ये मेरा चल नहीं रहा है, ठीक है। तो ये तुम मुझे बताओगे कि इसको ठीक कैसे किया जाए कमेंट सेक्शन के अंदर, ठीक है। अगर चलाने को चला सकते हैं और दस मिनट लग जाएंगे, दो मिनट लग जाएंगे, बट कुछ होमवर्क नाम की भी चीज़ होती है। शुरुआत में तुम्हें होमवर्क में दिया था हमने कि यार ये करना है, एक बार बताना किस प्रकार होगा, मज़ा आएगा सॉल्व करोगे तो।
उसके बाद एट द एंड आपने एक फंक्शन कॉल किया डिस्प्ले यूजर डेटा का, जो कि जो भी पास डेटा आपके पास आया उसमें से आपका मीनिंगफुल डेटा को फेच कर रहा है। और फेच करने के बाद क्या कर रहा है, ये तीन सर्कल को अपडेट करने की कॉल आपने यहाँ पर लगा दी। इस कॉल के अंदर आप जाते हो, आप सॉल्व और टोटल का यूज़ करके परसेंटेज निकालते हो, उन परसेंटेज का यूज़ करके आपने सर्कल के अंदर पॉपुलेट कर देते हो कस्टम वेरिएबल को, और जो भी आपको और डेटा दिखाना है आपने वहाँ पर डेटा दिखा दिया। कुछ और आपने डेटा को फेच करके यहाँ पर ये अब कस्टम डेटा बनाया, अकॉर्डिंगली आपने यहाँ पर डायनामिकली कार्ड क्रिएट कर दिए हैं यूजिंग मैप फंक्शन, ठीक है। वहाँ पर कुछ कॉमा कॉमा आ रहे थे, उनको हटाने के लिए हमने यहाँ पे ज्वाइन फंक्शन का यूज़ कर लिया। तो इस प्रकार से पूरा का पूरा कोड आपने लिख लिया है। आई थिंक आपको मज़ा आया होगा। यहाँ पे आपने एरर हैंडलिंग के बारे में सीखा कि एरर हैंडलिंग भी हमने यहाँ पर की हुई है, अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व करें यहाँ पर ये की हुई है, है ना। आपने यहाँ पर नेटवर्क कॉल भी करी, नेटवर्क कॉल करी इस प्रकार से। नेटवर्क कॉल के अंदर आपने पोस्ट रिक्वेस्ट देख ली जहाँ पे एडिशनल आपको ऑप्शन भेजना पड़ता है। उसके अंदर आपने देख लिया क्वेरी कैसे क्रिएट करते हैं, कि इसमें डेप्थ में नहीं गया, डेप्थ में जाऊँगा भी नहीं, अभी स्कोप में नहीं है, बट ठीक है, आपने ये एक वेरिएंट भी देख लिया। यहाँ पे आपने कोर्स का एरर भी देख लिया जो कि हम बैकएंड के अंदर देखने वाले थे, बट यहाँ पे आ गए तो हमने यहाँ पे एक बार रन करके दिखा लिया किस प्रकार से आप उसको रन करने वाले हैं। और बढ़िया सेशन था, बढ़िया छोटा सा प्यारा सा प्रोजेक्ट था। अगेन इसकी सौंदर्य पे मत जाना, मुझे पता दिखने में बहुत गंदा लग रहा है, इसको सुंदर और बनाया जा सकता है। चलता है कि नहीं उसके ऊपर जाना कि चल रहा है कि नहीं चल रहा है। अगेन मैंने यहाँ पे बहुत बेसिक बेसिक फील्ड ऐड करी है, तुम चाहो तो अगेन क्वेरी में चेंजेस करके यहाँ पर एक्सेप्टेंस रेट क्या चल रही है, कॉन्ट्रीब्यूशन पॉइंट क्या चल रहे हैं, वो सारा का सारा डेटा भी पॉपुलेट करवा सकते हो, तुम्हारी मर्जी है। अभी मैंने इनको तीन डिफरेंट सर्कल में दिखाया, तुम चाहो तो एक ही सर्कल में पॉपुलेट करवा सकते हो जैसे लीट कोड दिखाता है, ठीक है। थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी बस। सो अगेन यहाँ पर भी जो कोड लिखा है और देसी तरीके से लिखा हुआ है, इसको भी और अच्छा ऑप्टिमाइज किया जा सकता है, जो कि हम आगे बैकएंड में जब जाएंगे तो वहाँ पर देख रहे होंगे किस प्रकार से और इसको लिखा जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी javascript की सीरीज समाप्त होती है और नेक्स्ट लेक्चर से आपकी रिएक्ट को हम शुरुआत कर रहे हैं। तो धन्यवाद एवरीवन, बड़ा मज़ा आया आपसे मिलके, बड़ा मज़ा आया आपसे बात करके, बड़ा मज़ा आया आपको सिखा के, आपसे बहुत कुछ चीज़ें सीखे। अपने प्यारे प्यारे रिव्यूज़ को आप कमेंट सेक्शन के अंदर डाल देंगे और हमारा जो ये पूरा का पूरा वेब डेव का कोर्स चल रहा है फ्री ऑन यूट्यूब, इसके ऊपर बिल्कुल रेटिंग अपनी कमेंट में लिख के जाएंगे कि मुझे क्या लगता है कि कितना है, क्या इंप्रूव कर सकते हैं, क्या अच्छा चल रहा है, सब बताएंगे। इससे मुझे बहुत पावर मिलेगी आगे कंटिन्यू करने के लिए। आई थिंक यहाँ पर जब मैं इसको समाप्त करता हूँ, आगे कुछ लेक्चर आपके टेलविंड के आने वाले हैं, टेलविंड CSS के, जिसका आपके CSS की जर्नी और थोड़ी सी आसान हो जाएगी और टेलविंड खत्म होते ही आपका रिएक्ट हम स्टार्ट करवा देंगे, ठीक है। धन्यवाद एवरीवन, मिलेंगे आपसे आपके अगले सेशन के अंदर। सेशन में इतना love you all, bye, good night, चलो।